चलो जी, सभी लोग कनेक्टेड है, आवाज आ रही है सभी को? जल्दी से बताओ। अगर सभी लोग कनेक्टेड है और सभी को आवाज आ रही है तो बस फिर आ जाना। जल्दी से एक बार सब लोग बता दो, क्या बैकग्राउंड, मैं और आवाज तीनों क्लियर है? जल्दी से एक बार सब लोग बता दो। और अगर सब क्लियर है तो बिंदास फिर आगे बढ़ते हैं। डन सर, चालू करेंगे। Yes sir, very very welcome to all of you. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। This is CA Vijay Sarda from vsmart academy Pune. और सर आज हम लोग चालू करने वाले हैं एक नया टॉपिक, एक नई जंग की शुरुआत होने वाली है, strategic management. CA inter group 2 का सबसे आसान सब्जेक्ट, स्कोरिंग और सबसे इंटरेस्टिंग, इस बात को तो आप जानते ही है। मैं हर बार जब भी कोई पढ़ाता हूँ, चाहे मैं इंटर में पढ़ा रहा हूँ चाहे मैं फाइनल में पढ़ा रहा हूँ, इंटर के अंदर में मैं direct taxes and strategic management लेता हूँ, फाइनल के अंदर में मैं direct taxes and international taxes पढ़ाता हूँ। तो जब भी मैं कोई टॉपिक स्टार्ट करता हूँ, मैं पहले दिन ही अपने बच्चों से एक कमिटमेंट कर लेता हूँ कि भाई आपके दिन का सबसे बेस्ट लेक्चर रहेगा, इस बात की गारंटी मेरी, राइट। आपने सिर्फ एक काम करना है, यहाँ पे बने रहना है, रोज 9:30 बजे आ जाना है, यहाँ पे बने रहना है, 2 घंटे आपको नॉलेज मिलेगा, कंटेंट मिलेगा और सर सबसे इंपॉर्टेंट एग्जाम की तैयारी हम लोग बड़े जोर शोर से और मजे के साथ करेंगे। इस बार जब हम स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट ले रहे हैं, सिचुएशंस अलग है। मतलब सबसे अच्छी बात यह है, अब मैं उन सब्जेक्ट के अंदर में नहीं हूं जिस सब्जेक्ट में amendment आता है। तो आपको जो एक डायलॉग है जो आपको बार-बार सुनने को मिलता है, इसमें amendment आया है, यहाँ पे वो चीज़ सुनने को नहीं मिलती है क्योंकि हम लोग अब प्योरली एक थियरी टॉपिक में है, लेकिन मोस्ट प्रैक्टिकल ओरिएंटेड टॉपिक्स के अंदर में। एक चीज आप जानते हैं जिसका मुझे भी इंटरेस्ट है और आपको भी इंटरेस्ट है, वो है स्टॉक मार्केट और कंपनीज के बारे में इनसाइड डिटेल्स पता होना। वो इस चैप्टर में भर भर के मिलने वाला है। यानी Here we will look into the various companies, the boards of various companies. मैं आपको समझाऊंगा कि जब हम बात करते हैं कि आज आप लोग को भी स्टॉक मार्केट के अंदर में इन्वेस्टमेंट से का इंटरेस्ट है, तो कैसे किसी कंपनी को एनालाइज किया जाता है, कैसे किसी कंपनी के बोर्ड्स, कंपनी के विजन को देखा जाता है और उसके थ्रू हम लोग कंपनी में इन्वेस्टमेंट्स करते हैं। अब सोच के देखिए इस चैप्टर का स्कोप क्या होगा। मतलब मैं आप सभी से पूछना चाहता हूं, मैं आप सभी से पूछना चाहता हूं कि क्यों हमें स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट समझाया जा रहा है, क्यों हमें स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट समझाया जा रहा है? एनीबडी कोई एक रफ आंसर मुझे प्रोवाइड करके दे कि हमें स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट क्यों है। आई I mean mean, इस कोर्स के अंदर में क्या ऑब्जेक्टिव हो सकता है कि हमें स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट दिया हो? मालिक एनी स्टूडेंट कोई मुझे बताए कि क्या लगता है कि हमें स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट क्यों दिया होगा, क्या ऑब्जेक्टिव है? मतलब हमें, हमें क्या ऑब्जेक्टिव है? हम तो मतलब चार्टर्ड अकाउंट्स हैं, हमें क्या स्कोप है स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट का? क्या ये हमारे लिए चल रहा है या किसी और के लिए चल रहा है या दोनों के लिए चल रहा है? I mean we as a professional हमारे लिए है, या फ्यूचर में हम बिजनेस करने वाले हैं उसके लिए है, या किसी और पर्सन के लिए है, हमारे क्लाइंट्स जो हमसे आके एडवाइस ले रहे हैं उनके लिए। एक जवाब फॉर टेकिंग इन्वेस्टमेंट्स, दूसरा जवाब for taking decisions, importance of business, company के प्रॉफिट्स और स्ट्रैटेजीज कैसे बढ़ाए जाएं, to manage the clients, to achieve the goals and targets. अच्छा जी, बहुत सारे वर्ड आ रहे हैं। स्टडी का मैनेजमेंट कैसे करें सर, इसलिए स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट दिया है। मेरे भाई ये स्टडी के मैनेजमेंट के लिए नहीं है, ये तो कंफर्म है सर, दोनों के लिए दिया गया है, मतलब for us and for others as well. And the answer is yes. Strategic management सिर्फ हमारे लिए दिया है या किसी और के लिए भी दिया है? सर दोनों के लिए दिया है। पहले शुरुआत करने से पहले पहले दिन मैं आपको सब्जेक्ट्स और अदर चीजों के बारे में इंट्रोडक्शन दे दूं, फिर हम लोग ब्रीफ में जाएंगे जैसे कि हम लोग हर बार जाते हैं। सब्जेक्ट का नाम स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट, कहां है सर? ग्रुप टू, ग्रुप टू के अंदर में स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट EIS SM करके टॉपिक है। सर कितने मार्क्स को अलॉट होता है सर ये? सर मार्क्स अलॉट होते हैं 50, EIS 50, SM 50, मतलब ये 50 मार्क का बड़ा छोटा सा टॉपिक है। सर एग्जाम में कितने मार्क्स के लिए पूछा जाता है? सर 60 मार्क्स के लिए आपको पूछा जाता है, आउट ऑफ दैट आपको 50 मार्क्स का सॉल्व करना है। 60 मार्क्स के लिए आपको पूछा जाएगा, आउट ऑफ दैट आपको 50 मार्क्स के लिए क्या करना है, सॉल्व करना है। अच्छा जी सर, सर एक और सवाल है, ये 50 मार्क्स के लिए हमें कितने टॉपिक पढ़ने हैं? नहीं तो सर क्या होता है पता है, पिछले बार भी ऐसा ही हुआ था, आपने you know DT के अंदर में 50 मार्क का बोला था, लेकिन चालू you know वहां पे 16 टॉपिक्स थे, यहां कितने टॉपिक पढ़ने हैं उसके आधे सर, मतलब ओनली 8 टॉपिक्स।
Only 8 topics, that too very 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 easy, very easy. So sir, strategic management group 2 EIS SM में EIS SM दो अलग-अलग, part A EIS, part B SM। तो हम पार्ट बी के अंदर में हैं। 50 मार्क के लिए आता है, ओवरऑल पेपर में 60 मार्क्स के लिए पूछा जाता है, बट हमें 50 मार्क का क्या करना है, सॉल्व करना है। 8 टॉपिक्स है जिसको हमें करना है, 8 टॉपिक्स है जिसको हमें करना है, each carrying an equal importance, right. अब इन 8 टॉपिक्स के अंदर की अगर मैं स्पेसिफिकली बात करूं आपसे, अभी ही पहले दिन ही लिख लो, इस 8 टॉपिक्स के अंदर को दो पार्ट में डिवाइड करो। कुछ topic is really very easy और कुछ topic is important and critical. अगर मैं बात करूं कौन कौन से चैप्टर बड़े इजी है, chapter number 1, chapter number 3, chapter number 5 and chapter number 7। ये भयानक इजी है, मतलब आपको बहुत इजी जमेंगे। इनके अंदर का स्कोप बहुत कम है, बहुत कम आपको इनके अंदर से क्वेश्चन मिलेंगे, और क्वेश्चन अगर मिल भी गए तो बहुत हार्डली ऐसे क्वेश्चन है जो घुमा फिरा के दिए जाएंगे। But question number 2, question number 4, chapter number 6 and chapter number 8, मतलब ऑड इवन वाला गेम है। ये इंपॉर्टेंट भी है और क्रिटिकल भी है। मतलब अगर आप एसएम के पेपर को पूरा एनालाइज करो, पिछले 4 पेपर को अगर हम लोग एनालाइज करें, पिछले 4 पेपर को अगर हम लोग एनालाइज करें तो 2, 4, 6, 8 ये ऐसे टॉपिक है जिसके अंदर में सबसे ज्यादा क्वेश्चन घुमा फिरा के या क्रिटिकली एग्जामिन करके दिए जाते हैं। अच्छा जी, अब आपके मन में एक और सवाल आएगा, सर ये थ्योरी में आता है या थियोरी बेस्ड केस स्टडीज आता है या एमसीक्यू आता है, क्या आता है? Sir it's a combo, it's a combo, it's a combo of theory. मतलब कुछ क्वेश्चन डायरेक्टली थियोरी क्वेश्चन होंगे, कॉन्सेप्ट होगा, कॉन्सेप्ट को आपको प्योरली एक्सप्लेन करना है, थ्योरी है। दूसरा है केस बेस्ड स्टडी, आपको एक बिजनेस सिचुएशन दी जाएगी, एक बिजनेस सिचुएशन दी जाएगी, इस बिजनेस सिचुएशन को क्रिटिकली एग्जामिन करके आपके डायरेक्ट क्वेश्चंस पे हिट किया जाएगा। मतलब एक केस स्टडी दी जाएगी, इस केस स्टडी को आपको डायरेक्टली क्वेश्चन को हिट करके आपको बताना होगा कि आपका आंसर क्या आने वाला है। एंड तीसरा and the most important MCQ. Sir मतलब यहां पे भी एमसीक्यू है? हाँ भाई, यहां पे भी एमसीक्यू है, राइट। 30% ऑफ दिस इज एमसीक्यू, जिसका मतलब, जिसका मतलब आप ये समझ लीजिए, जिसका मतलब आप एकदम आसानी से ये समझ लीजिए कि भाई साहब अराउंड 15 मार्क्स के करीब आपको एमसीक्यू ही मिलने वाले हैं।
राइट। बट ये एमसीक्यू डायरेक्ट एमसीक्यू होंगे या अगेन जो आईसीएआई इंस्टीट्यूट घुमा करके देता है वैसे वाले एमसीक्यू होंगे सर? सर देखिए एमसीक्यू दोनों तरफ से हो सकते हैं। एक कुछ एमसीक्यू डायरेक्ट एमसीक्यू हो सकते हैं और रिसेंटली इंस्टीट्यूट ने सिनेरियो बेस्ड एमसीक्यू भी दिया हुआ है। वो एक केस स्टडी, एक सिनेरियो बनाते हैं और उसके बेसिस पे एमसीक्यू होते हैं। लेकिन हम सभी को पता है अगर हमारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर है ना मेरे भाई, तो ये सिनेरियो बेस्ड एमसीक्यू हमें कोई फर्क क्रिएट नहीं कर सकते। यस, और हमको हमारे बेस स्ट्रॉन्ग कर रहे हैं, अलग-अलग कंपनीज के बारे में पता करना है या कंपनीज किस तरीके से ऑपरेट करती है इस बारे में पता करना है, एंड दैट्स इट। अगर आपके कंसेप्ट क्लियर है तो ये कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाला। अच्छा सर, तो चलिए strategic management it's a part B of EIS SM, right. Group 2 के अंदर में कवर होता है सर, 50 मार्क्स कवर होता है, 30% इसके अंदर में एमसीक्यू आते हैं। एग्जाम में 60 मार्क्स के लिए पूछा जाएगा, सॉल्व आपको 50 के लिए करना है, मतलब 10 मार्क का आपको बफर मिलेगा जहां पे आप here and there question select कर सकते हैं। 8 टॉपिक है, ऑड इवन के बेसिस पे बड़े सिंपल तरीके से, कुछ ईजी है, कुछ इंपॉर्टेंट और क्रिटिकल है, मतलब एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से ध्यान में रखना है। तो 2 4 6 8 आप ये देख लीजिए। कॉम्बिनेशन अगर देखा जाए तो किस तरीके के क्वेश्चन आएंगे, थ्योरी क्वेश्चन होंगे, केस बेस्ड एमसीक्यूज भी होंगे और आपको केस सिनेरियो, केस स्टडीज भी होगी। अच्छा सर, सर मुझे एक और बात बताइए, कौन कौन सी बुक्स मिलने वाली है, कौन कौन सी बुक्स मिलने वाली है? सर सबसे पहली बात रेगुलर बुक, एक आपको पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट बुक या रेगुलर बुक जिसको हम लोग कहते हैं वो मिलने वाला है। और आपको पता है ये मल्टी कलर होगा, प्रिसाइज होंगे, और आप इसके पहले भी मेरे साथ जुड़ चुके हैं तो आपको पता है we smart के साथ नोट्स का क्या होता है, नोट्स सबसे बेहतरीन होते हैं। तो सर नोट्स होंगे, it's a 4 colour notes. और मैं आपको बता दूं आपके पूरे CA inter के सिलेबस के अंदर में जो सबसे छोटे नोट्स होंगे वो स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट के ही होंगे। जी हाँ, क्योंकि टॉपिक्स ही 8 है, 8 टॉपिक है, राइट, जिसके अंदर में 4 ही बहुत ज्यादा क्रिटिकल है, 4 तो बहुत ज्यादा इजी है, तो बहुत आसानी से मतलब यू नो 150 पेजेस के अंदर में आपका पूरे के पूरे नोट्स खत्म है, 50 मार्क के 150 पेजेस के अंदर में 50 मार्क कवर हो रहे हैं, तो आप समझ सकते हैं टॉपिक बहुत स्कोरिंग हो सकता है। यस, अच्छा, तो एक मिलेगा आपको रेगुलर बुक, दूसरा मिलेगा साहब आपको चार्ट्स। इंटर ही नहीं फाइनल लेवल पे भी हम लोग चार्ट्स देते हैं, तो इंटर लेवल पे तो हम लोग चार्ट्स देंगे ही। 9 पेजेस, 9 पेजेस के अंदर में ये पूरे 150 पेजेस को इंक्लूड किया हुआ है, यानी एग्जाम के टाइम पे अगर ये 9 पेजेस को ईमानदारी से पढ़ लिया जाए आपका काम खत्म हो जाएगा। 9 पेजेस के अंदर में आपका पूरा स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट कवर है। तो एसएम के चार्ट्स आप लोग को मैं प्रोवाइड करने वाला हूं। तीसरी चीज, तीसरी चीज and the most important thing, questionnaire. Strategic management है, थियोरी है, तो हमारे को एक सबसे बड़ी डिफिकल्टी आती है यार क्वेश्चन आए तो हमें लिखना कितना है। कम ऑन, थियोरी के अंदर में हमारी सबसे बड़ी दिक्कत यही होती है कि सर अगर हम लोग को क्वेश्चन आया तो हमें लिखना कितना है, क्योंकि अगर जब हम मॉड्यूल ओपन करके देखते हैं so a particular concept has been defined in weighing up to 1 page, 1.5 page, 2 page, हमें कितना लिखना है सर जीवन में। टेंशन मत लो, इसी के लिए लाया है क्वेश्चनेयर। क्वेश्चनेयर ऐसी चीज है जिसके अंदर में पास्ट एग्जामिनेशन क्वेश्चन कवर्ड है। आपका old practice manual institute issue करता था, वो ओल्ड प्रैक्टिस मैनुअल यहाँ पे कवर करके दिया हुआ है, right. At the same time एट द सेम टाइम जो इंस्टीट्यूट के क्वेश्चंस है वो भी इसके अंदर में कवर किए हुए हैं, कुछ extra questions from the various books इसके अंदर में कवर की गई है। तो क्वेश्चन एंड आंसर्स आपको ये हेल्प करेंगे कि क्वेश्चनेयर पूरा का पूरा यही हो जाएगा और क्लास के अंदर में भी ये क्वेश्चनेयर से हम लोग क्या करेंगे, क्वेश्चन एंड आंसर डिस्कस करेंगे। सो क्या होगा, कंसेप्ट बुक से पूरे कंसेप्ट हो गए, चार्ट से फटाफट रिवाइज हो गया और आपके क्वेश्चनेयर से पूरा का पूरा क्वेश्चन हो गया। एंड फोर्थ इज एमसीक्यू। हम लोग आपको एमसीक्यू प्रोवाइड करेंगे, लेकिन ये जो एमसीक्यू होगा ये पीडीएफ फॉर्म के अंदर में होगा। एमसीक्यू जो होगा ये आपको पीडीएफ फॉर्म के अंदर में होगा और ये आपको मेरे टेलीग्राम चैनल के ऊपर मिल जाएगा। ऑब्वियस सी बात है, एमसीक्यू इतने सारे हो सकते हैं और when it comes to theory इतने नंबर ऑफ कोरिलेशंस बन सकते हैं कि बॉस आपके लिए एमसीक्यू हम लोग पीडीएफ पे देंगे। सो केस बेस्ड एमसीक्यू होंगे। इस केस बेस्ड एमसीक्यू के अंदर में जो इंस्टीट्यूट के दिए हुए हैं वो भी हम लोग कवर करेंगे और साथ साथ में एक्स्ट्रा एमसीक्यू जो होंगे टॉपिक के अंदर में अलॉन्ग विद देयर सॉल्यूशंस वो कवर किए जाएंगे। सो बुक्स की अगर हम बात करें तो चार तीन चीजें आपको फिजिकल कॉपी के अंदर में मिलेगी और एक चीज आपको पीडीएफ कॉपी के अंदर में मिलेगी। सर अमेंडमेंट्स कैसे कवर किए जाते हैं? 99% ऑफ द टाइम इस टॉपिक के अंदर में amendment नहीं आते। हाँ, इंस्टीट्यूट अगर मॉड्यूल के अंदर में कुछ ऐड कर ले तो बस उतना पार्ट होता है, बट 99% ऑफ द टाइम इसके अंदर में क्या नहीं आते, अमेंडमेंट्स नहीं आते। सो आप बेफिक्र हो सकते हैं इस टॉपिक को लेकर के, राइट। अमेंडमेंट्स का कोई स्कोप नहीं होता। बहुत रेलेवेंट चांस होता है कि अगर मॉड्यूल में कुछ नया ऐड हुआ हो तो यहाँ पे कुछ ऐड होगा, अदरवाइज नहीं होता, राइट। वो भी 3-4 साल में एक आध बार किया तो किया, और इंस्टीट्यूट ने पिछले ही साल इसके अंदर में एडअप किए हुए हैं। अच्छा, कुछ सवाल जो मेरे से एडिशनली पूछे जाएंगे इस टॉपिक से पहले, सर ये ओल्ड सिलेबस वालों के लिए है as well as new syllabus वालों के लिए ही है। मैं आप सभी को बता दूं एसेंशियली ये न्यू सिलेबस वालों के लिए है, लेकिन ओल्ड सिलेबस वाला भी इस लेक्चर को देख सकता है। उसके अंदर में कुछ अराउंड 10 टू 15% का डिफरेंस है, जैसे कि टॉपिक के सीक्वेंसिंग में डिफरेंस होगा। टॉपिक ओल्ड वाले जितने थे न्यू वाले भी उतने ही हैं, न्यू में कुछ एडिशनल पॉइंट्स कवर किए गए हैं, राइट, और ओल्ड से कुछ पॉइंट्स हटाए गए हैं। तो ओल्ड सिलेबस वालों को वो 10 टू 15% अगर वो चाहें तो वो सेल्फ में प्रिपेयर कर सकते हैं, और उनमें भी कहीं डिफिकल्टी आए तो मैं वहां पे अवेलेबल हूं, पर एसेंशियली ये न्यू सिलेबस वालों के लिए तो है ही, राइट। अच्छा जी मालिक, सर सर मेरे को एक और बात समझनी है इस टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले, क्या टॉपिक वाइज टेस्ट इसके अंदर में होने वाले हैं? Answer is yes, topic wise test इसके अंदर में सर जरूर होंगे। हम लोग एक एक टॉपिक पे लेंगे। टॉपिक इतने छोटे कि तुमको खुद मजा आ जाएगा टेस्ट देने के लिए, टॉपिक इतने छोटे हैं कि तुमको खुद मजा आ जाएगा टेस्ट देने के लिए। तो ये एक और चीज है जो हम लोग जरूर करेंगे। सर यहाँ पे भी क्या हम लोग हर कॉन्सेप्ट्स को लिखेंगे जैसा हम लोग हर बार करते आए हैं? आंसर इज यस। वो मेरा हैबिट है, क्योंकि देखिए थियरी एक ऐसी चीज है जहां पे लिख के ही प्रैक्टिस हो सकती है। मैं कितने भी एग्जांपल्स बता दूं, मैं कितनी भी कंपनीज के बोर्ड एंड अदर स्ट्रक्चर्स आपके सामने रख दूं, पर आपको मजा तब आएगा जब आप कंसेप्ट्स को लिखेंगे। तो एक चीज हमारी जो हैबिट है उसको हम जरूर फॉलो करेंगे और वो है हर कंसेप्ट को लिखना, क्योंकि अपने you know point समझ के लिखना और उसके अपने ही एग्जाम्पल्स बनाना ये अलग चीज होती है और इसमें मजा बहुत आता है और ये चीज हमको नहीं छोड़नी है मेरे भाई। तो ये चीज हम लोग को करनी है और ये चीज हम लोग जरूर करेंगे। तो जी हाँ, हम लोग अपने पर्सनल नोट्स भी बनाएंगे और इसके लिए बहुत हो गया 200 पेज का रजिस्टर आपके पास होना चाहिए। इसी लेक्चर के दौरान, इसी लेक्चर के दौरान मैं आपके साथ कुछ क्विज रखने वाला हूं, ध्यान से सुनिएगा। मैं आपके साथ कुछ क्विज रखने वाला हूं और क्विज के अंदर में ऐसी चीजें होंगी जहां पे आपको कंपनीज के कुछ रिसर्च करने होंगे, आपको कंपनीज की कुछ स्ट्रैटेजीज बाहर लानी होगी, which will be based on concept only. This will be the newest thing जो इंडिया में पहली बार मैं ही करने वाला हूं, right. So this will be the newest thing. मैं आपको किसी कंपनी को असाइन करने वाला हूं और इस कंपनी के रिसर्च को हम लोग एनालाइज करेंगे, इस कंपनी के शेयर्स को हम लोग एनालाइज करेंगे और इसके एनालिसिस के साथ फिर इसके अंदर में मैं कुछ जगह पे आपको इन्वेस्टमेंट्स भी बताऊंगा कि भैया यहां यहां तेरे को इस, इस तरीके से अगर तेरे को पता चल चुका है और तू तेरे एनालिसिस पे पूरा का पूरा खरा उतर चुका है, so now you can invest at least in one stock. तो मैं आपसे एटलीस्ट एक स्टॉक इन्वेस्टमेंट आपको ज्यादा करना है, कंपनी पे कॉन्फिडेंस आ गया तो, तो आप ज्यादा भी कर सकते हो, बट मैं एटलीस्ट आपको एक स्टॉक उस कंपनी का जरूर करवाऊंगा and that too based on your as well as my study. तो ये चीज हम लोग जरूर करेंगे, ये चीज हम लोग जरूर करेंगे। इंडियन सिनेरियो में बहुत चेंजेस आ चुके हैं और स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट उसका एक बहुत बड़ा रोल प्ले करेगा। चलिए आइए धीरे से उतरते हैं टॉपिक के ऊपर, धीरे से उतरते हैं टॉपिक के ऊपर। मैंने एक सवाल पूछा था और इस सवाल पे मैं वापस आता हूं और आप सभी लोग अपने कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर आ जाएं, अपने मोबाइल स्क्रीन के ऊपर आ जाएं, राइट, और मुझे जल्दी से बताओ एवरीवन, स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट क्या मैं मेरे लिए अपना रहा हूं या मैं किसी और के लिए अपना रहा हूं? और मैनेजमेंट तो यार बहुत पहले से है, हम क्या पढ़ रहे हैं? मतलब आप सोच के देखो, इलेवेंथ में तुमने मैनेजमेंट पढ़ा, पूरा इलेवेंथ तुमने मैनेजमेंट पढ़ा, ये बात अलग है तुमको याद कुछ नहीं है, राइट। पूरा ट्वेल्थ तुमने मैनेजमेंट पढ़ा, ये बात अलग है तुम्हारे को कुछ याद नहीं है। यहां फिर मैनेजमेंट आ गया तुम्हारे को पढ़ने के लिए। जिंदगी में सवाल उठा, यार करना क्या है, इतना मैनेजमेंट पढ़ा क्यों रहे और आखिर किसके लिए, आखिर किसके लिए? और वापस से वही सवाल पे आते हैं और बहुत बेसिक से जाते हैं, सर मैनेजमेंट कहां से, कैसे और किसके लिए, for whom it is done. आइए please give the heading, chapter number 1, Basic of strategic management, basics of strategic management. आज का ऑब्जेक्टिव सिर्फ और सिर्फ बेसिक्स के ऊपर भाग रहा है। आज हमें बहुत सारे बेसिक्स पढ़ने, बहुत सारे बेसिक्स के ऊपर जाएंगे। तो चलिए इधर आइए। सबसे पहले SM for whom, strategic management आखिर किसके लिए, हम किसके लिए स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट लगाने की कोशिश कर रहे हैं? सबसे पहले फॉर सेल्फ। स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट आखिर किसके लिए? खुद के लिए। स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट खुद के लिए। I think हम में से बहुत सारे लोग ऐसे लोग होंगे जो आगे चल के क्या करना चाहते हैं, बिजनेस करना चाहते हैं। हम में से बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो आगे चल के खुद की प्रैक्टिस करना चाहते हैं। अगर आप खुद का बिजनेस करना चाहते हैं, खुद की प्रैक्टिस करना चाहते हैं, तो एक चीज जिसकी ज्यादा आपको जरूरत पड़ेगी वो है स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट। सर कैसी बातें कर रहे हो, you know धंधा तो हमारे बाप दादाओं ने भी किया है, धंधा तो हमारे घर वाले भी कर रहे हैं, उनने तो कभी स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट नहीं पढ़ा करने से पहले। यही तो फर्क है मेरे भाई, यही तो फर्क है। कोई भी चीज को करना और सीख के करने में फर्क होता है। वो कहते हैं ना, पहली पहली बार अगर कोई स्टॉक मार्केट में आता है तो आता तो बड़े जोश से है, आता तो बड़े जोश से है, दो तीन टिप्स सुन करके आता है और टिप्स सुन करके वो पैसे भी लगा देता है। लेकिन आपको क्या लगता है, सिर्फ करने में और प्रोफेशनली उसको करने में दोनों में बहुत फर्क होगा? यस, बिजनेस हमारे घर वालों ने भी किया, बिजनेस हमारे यहां हमारे डैड, हमारे दादाजी और हमारे you know हमारे रिलेटिव्स भी बिजनेस करते होंगे, लेकिन एक फर्क पता है कहां है? स्ट्रैटेजी के साथ बिजनेस करना और विदाउट अ स्ट्रैटेजी बिजनेस करना, दोनों में बहुत बड़ा फर्क है। और इस रीसेंट पैंडेमिक्स ने ये चीज आपको बहुत ज्यादा सिखाएगा। हम कई ऐसे एग्जांपल्स लेंगे अभी जो आपको समझाएगा कि बॉस बिजनेस और ट्रेडिशनल बिजनेस के अंदर में बहुत बड़ा फर्क क्रिएट हो गया है। और इस पैंडेमिक के बाद, बिलीव मी, इस पैंडेमिक के बाद अगर बिजनेस को सबसे ज्यादा जरूरत पड़ने वाली है ना, तो वो पड़ने वाली है स्ट्रैटेजी की। क्यों? क्योंकि बिजनेस को अब रिवाइवल की जरूरत पड़ने वाली है। पिछले डेढ़ साल से बिजनेस बंद पड़ चुके हैं, पिछले डेढ़ साल से कई लोग जिनकी रोजी रोटी बिजनेस से चल रही थी उनके बिजनेस अचानक से बंद हो गए, अर्निंग कैपेसिटी बंद हो गई, कंपटीशन अलग लेवल पे पहुंच गया, राइट। उनकी लाइबिलिटीज बरकरार है लेकिन इनकम के सोर्स कम हो गए। ऐसे केस में आपको क्या लगता है, सिर्फ बिजनेस का नॉलेज रखना या प्रोडक्ट बेचना बिजनेस हो सकता है, या बिजनेस को स्ट्रैटेजी लेके बिजनेस को लीप लेना एक बड़ी चीज हो सकती है? ऑब्वियस ही बात है, बिजनेस को एक स्ट्रैटेजी की जरूरत पड़ेगी। किसकी जरूरत पड़ेगी? स्ट्रैटेजी की जरूरत पड़ेगी। एक छोटा सा एग्जाम्पल आपके सामने रखता हूं और देखिए किस तरीके से यह एग्जाम्पल एक डिफरेंट रोल प्ले करता है। आज तक के, आज तक के आपको आपके रीसेंट बाय फूड जॉइंट्स पता थे, आपके घर के आसपास के जो भी रीसेंट फूड जॉइंट्स हैं उनको सोच करके देखिएगा, राइट। सोचिए ये फूड जॉइंट्स जैसे चल रहे थे वैसे चल रहे थे, बराबर है, बहुत अच्छे से चल रहे थे। कई बिजनेस जॉइंट्स ने एक गलती कर दी जो दूसरे बिजनेस जॉइंट्स के लिए रेवेन्यू क्रिएट कर गया।
जो ओल्ड बिजनेस जॉइंट्स थे, जिनके यहां अच्छा खासा सेल्स चल रहा था, ये क्या कर रहे थे, ये लोग किसी भी फूड कंपनी के साथ एसोसिएट नहीं हुए इनिशियल लेवल पे, लाइक जोमाटो, उबर ईट्स, किसी के साथ एसोसिएट नहीं हुए क्योंकि इनका बिजनेस अच्छा खासा सेट था। यही कुछ बिजनेस उसने क्या किया, उन्होंने कहा कि नहीं यार ये एक रेवेन्यू सोर्स बन सकता है, इधर से भी अगर एक ऑर्डर आ रहा है और अगर हमें कमीशन देना पड़ रहा है तो क्या प्रॉब्लम है, लेट्स डू इट. उन्होंने क्या कर दिया, जोमैटो और स्विगी के साथ बिजनेस में एंटर कर दिया, राइट। और इन्होंने अपना प्रोडक्ट वहां पे लिस्ट कर दिया, अपना पूरा का पूरी चीज लिस्ट कर दी। इसी सिचुएशन के अंदर में क्या हुआ, इसी सिचुएशन के अंदर में अब जो व्यक्ति ऑफिस के अंदर में बैठा है और उसको भूख लग रही है और मीटिंग चालू है, he can not go and eat in the nearby eateries. अब उसने क्या करना चालू कर दिया, मोबाइल सबके हाथ में था, उसने ऑर्डर देना चालू कर दिया। मतलब जो नियर बाय ईटरी थी, जो नियर बाय ईटरी थी उसका सेल्स डिप हुआ, क्योंकि ये आदमी अब उठ के वहां जा नहीं सकता। आदमी घर पे बैठा है, मैच देख रहा है बढ़िया तरीके से, अब उसको बाहर जाना नहीं है, मतलब अब वो वहां नहीं जा रहा था, पर बिजनेस ने ये चीज घर पे पहुंचा दी। अब यहां जो local by near by eateries थी इसका सेल डिप हुआ और जो लोग जोमाटो और स्विगी से एसोसिएट हो गए उसने डिलीवरी देनी चालू कर दी। जब लोगों के घर पे डिलीवरी आनी शुरू हो गई तो लोग देखने लग गए कि ठीक है यार, भले ही मेरे लिए दस रुपए बीस रुपए ज्यादा बच गया, लेकिन मेरा टाइम बच गया वहां जा करके ईट करने का, वहां लाइन में लगने का, वहां जाने का, वहां लाइन में लगने का, वहां खड़े रहने का और वहां पे खाने का। यहां मैं मेरा काम करते हुए ईटरी आ सकता है, यहां पे मैं एंजॉय कर सकता हूं, मैं मेरे प्लेस पे एंजॉय कर सकता हूं। इन लोगों ने क्या किया, जैसे ही ये लोगों ने कुछ नया ट्राई किया और इनको टेस्ट समझ में आया, इन्होंने रिव्यूज देने चालू किए, रिव्यूज देने चालू किए, बिजनेस बढ़ना चालू हुआ। अब समझना, जो लोकल व्यक्ति था जिसने ये बिजनेस को स्ट्रैटेजी लगाई ही नहीं, वो अपने ही धंधे से खुश था, उसने अपना बिजनेस खोया ही है, उसने अपना बिजनेस पाया नहीं। लेकिन जो लोग एक नया स्ट्रैटेजी लगा करके एक एड ऑन कर बैठे, इनके लिए नए कस्टमर आ गए। इनफैक्ट वो कस्टमर भी आ गए जो जानते नहीं थे, बट रिव्यूज के बेसिस पे इन्होंने फूड लेना चालू किया। आई एम श्योर आप भी क्या कर रहे होंगे, आपको अगर कुछ खाने की इच्छा हुई होगी, आप भी तुरंत स्विगी पे गए होंगे, स्विगी के जा करके चेक करना चालू किया होगा। जब आपने चेक करना चालू किया होगा तो सबसे पहले आपने क्या देखा होगा, रिव्यूज पढ़े होंगे, लोगों के स्टार्स देखे होंगे, रिव्यूज देखे होंगे, और आपको समझ में आया कि यार ये पर्टिकुलर प्रोडक्ट यहां से हिट दिख रहा है, लेट्स कॉल इट. आपने क्या किया, आपने कॉल किया। अब आप समझना, उस ईटरी को पहली बार ऐसा कस्टमर मिल गया जो शायद उसके पास कभी जाता ही नहीं, पर रिव्यूज के बेसिस पे आप जाना शुरू कर गए। क्या चेंज हुआ आपको समझ में आया? बिजनेस के डायनामिक्स चेंज हो गए।
बिजनेस के डायनामिक्स चेंज हो गए। जो ओल्ड तरीके से बिजनेस कर रहे थे उनके बिजनेस रिड्यूस हुए, और जिन्होंने नए तरीके अपनाए इनके लिए रेवेन्यू बढ़ गए, इनके लिए रेवेन्यू बढ़ गए। ठीक उसी तरीके से अगर आप सोचते हो कि बॉस आपको बिजनेस करना है तो आपको स्ट्रैटेजी अपनानी होगी। बिजनेस करना नहीं बदल रहे हम लोग, धंधा पहले भी वैसा होता था, धंधा आज भी वैसा होता है, लेकिन धंधे करने के तरीके बदल रहे हैं। क्या बदल रहे हैं मालिक, जल्दी से बोलो। बिजनेस करने के तरीकों को हम बदले जा रहे हैं, और ये बिजनेस करने के जो तरीके हम बदल रहे हैं ये स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट के थ्रू आता है, ये अलग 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 स्ट्रैटेजीज के थ्रू आता है। सो बिजनेस आज भी वैसे ही होता है, प्रोडक्ट दे पैसा ले, सर्विसेज दे पैसा ले, लेकिन तरीके हम लोग बदले जा रहे हैं, और ये तरीकों को बदलना ही हम लोग कहते हैं स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट की एक बेसिक नीड्स। इस एग्जाम्पल को हम वापस कंटिन्यू करेंगे। सो स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट किसके लिए होता है? सेल्फ के लिए होता है। जब आपको कोई बिजनेस या प्रोफेशन करना होता है तो नो डाउट हो सकता है आपके घर में एग्जिस्टिंगली बिजनेस हो, लेकिन इस बिजनेस को बढ़ाने के लिए कुछ स्ट्रैटेजीज लगती है। हमारे you know दादाजी पापा ये बिजनेस के अंदर में you know क्या नहीं करेंगे, ये जोमैटो स्विगी, इन लोग के साथ एक प्रॉब्लम है टेक्नोलॉजी, इन लोग के साथ एक प्रॉब्लम है टेक्नोलॉजी। और अब आप अगर उस बिजनेस में ज्वाइन होते हो, उस बिजनेस को एक्सपांड कैसे कर सकते हो? आपको टेक्नोलॉजी समझती है, आप इस प्रोडक्ट को अलग-अलग जगह लिस्ट कर सकते हो। अब होगा क्या, अगर कोई यहां वाला जो एग्जिस्टिंग कस्टमर है, ये तो आपका कस्टमर है ही, अगर आप किसी अलग-अलग वेबसाइट्स पे प्रोडक्ट लिस्ट करते हो, नो डाउट उनको कमीशन देना होगा, पर आपको एक एडिशनल कस्टमर भी मिलेगा। प्रॉफिट में से कमीशन देना, ये आपको दुख, आप, आप कभी इसमें दुख नहीं होंगे। क्यों? क्योंकि आप उसको प्रॉफिट में से एक कमीशन देने की बात कर रहे हो, तो आपके लिए तो एडिशनल रेवेन्यू जनरेशन होने वाला है। ये आपके लिए है, क्योंकि घर में अगर बिजनेस है तो एक्सपांशन आप कर सकते हो, ये खुद के लिए है। दूसरा, ये किसके लिए है? क्लाइंट्स के लिए है। ये आपके क्लाइंट्स के लिए भी है। कैसे? आज बिजनेस एनवायरनमेंट्स इतना बदल गया है, यहीं पे मैं दूसरी चीज ला रहा हूं, a change in business environment, a change is business environment. आप बताइए, आप मुझे समझाइए, रीसेंट टाइम्स में आपने क्या-क्या चेंज देखे बिजनेस के अंदर में? रीसेंट टाइम्स में आपने क्या देखा? अगर हम सिर्फ पैंडेमिक की बात करें, आपने क्या देखा, क्या सिचुएशन अराइज हुई है किसी भी बिजनेस या प्रोफेशन के आसपास में? सभी लोग फटाफट कमेंट, और जिसने कमेंट नहीं किया उसको अटेम्प्ट की कसम। सभी लोग मुझे सिर्फ ये समझाइए कि क्या रीसेंट चेंजेस आपको देखने को मिले हैं बिजनेस में, क्या प्रॉब्लम्स अराइज हुई है बिजनेस में।
What are the problems that has been created in the recent times in the business profession? एक ट्रेडिशनल बिजनेस या जो भी बिजनेस आपके घर पे होंगे, आपके रिलेटिव के होंगे, you know आपने देखे होंगे, इनको क्या प्रॉब्लम अराइज हुई है इन द रिसेंट टाइम्स? तो कुछ चीज आ गई है। एक चीज जो सबसे बड़ी बदली है वो है टेक्नोलॉजी। टेक्नोलॉजी, एक एक मिनट रुको, मैं पहले लिख लेता हूं और हर एक के ऊपर एग्जांपल दूंगा। So this is the second point. What are the changes in business environment? Business environment में क्या-क्या बदला है, क्या-क्या जवाब आ रहे हैं भाई साहब, बहुत बढ़िया। टेक्नोलॉजी बदली है, राइट। स्लो डाउन आया है, स्लो डाउन आया है, बहुत बढ़िया। डिजिटलाइजेशन हुआ, आ गया भाई टेक्नोलॉजी के अंदर में। Shifting to online mode, done. Traditional mode, traditional mode change हो गए हैं। Any other thing? Shifting to digital market, वो हो गया मेरा भाई, शिफ्टिंग टू डिजिटल मार्केट हो गया। रेवेन्यू कम हो गए, वर्क फ्रॉम होम हो गए, एक्सपेंसेस सेम है। नहीं नहीं, आप सेम बातें करे जा रहे हो मालिक। और भी कुछ सोचो, और भी कुछ सोचो। टेक्नोलॉजी के अलावा भी कई चीजें बदली है। एक हो गया टेक्नोलॉजी, ये जवाब दिया धनंजय ने, धनंजय ने बहुत बढ़िया जवाब दिया साहब। लॉ चेंज हुआ है, लॉज चेंज हुए हैं, एफिशिएंसी, अच्छा आपको नहीं लगता एक्सपेक्टेशन फ्रॉम बिजनेस चेंज हुई है? एक्सपेक्टेशन फ्रॉम बिजनेस चेंज हुई है, that is CSR activities, CSR activities, customer behaviour, customer behaviour आपको चेंज मिल रहा है। बहुत सही जवाब, बहुत सही जवाब, चलते रहने दो। Method of maintaining books of accounts, ठीक है, लॉस के अंदर में कवर कर लेते हैं, लॉस के अंदर में कवर कर लेते हैं। एक और चीज आप नहीं समझ रहे हैं, मैं वो बोल देता हूं, चलो मेरे तरफ से एक एडअप करता हूं। Boundary less business, boundary less business. Now understand this thing. Recently business environment में चेंजेस क्या है? Changes in business environment in recent times.
Changes in business environment in recent times. सबसे पहले क्या बदला, अब एक एक चीज के ऊपर हम लोग क्या करेंगे, नॉलेज देखेंगे और एक एक चीज के ऊपर हम अंडरस्टैंड करेंगे। Recently changes in business environment, business environment में टेक्नोलॉजी चेंजेस हुई है। सबसे पहले टेक्नोलॉजी चेंजेस हुई है। हम सभी जानते हैं इस पेंडेमिक ने, और पेंडेमिक नहीं आता तो भी बिजनेस करने के तरीके बदल गए, बिकॉज हम टेक्नोलॉजीज पे शिफ्ट हो गए, राइट। जो आदमी एक गली में किराना दुकान लेकर के बैठता था ना, राइट, उसका बिजनेस इवेंचुअली कम हुआ, दैट इज स्लो डाउन हुआ। स्लो डाउन का वन ऑफ द रीजन क्या था? टेक्नोलॉजी था। सर कैसे कम हुआ? भाई साहब आप समझे ना समझे, मेरे यहां पे पिछले चार साल से जो किराना आता है ना, वो ग्रोफर्स से आता है, ग्रोफर से आता है, बिग बास्केट से आता है। लोगों ने बिजनेस करने के तरीके बदल दिया। आज शहर के अंदर में लॉजिकली किसी के पास टाइम नहीं है। शहर के अंदर में फैमिली जो हो चुकी है ये न्यूक्लियर हो चुकी है। सोच के देखना, अगर आप लोग का किराना या किसी के रिलेटिव के यहाँ किराना है तो उसको जरा सजेस्ट कीजिएगा, सर बिजनेस आज लोकल किराना वाले का धंधा कम हुआ है। क्यों? लोग मॉल्स में जाते हैं, एक साथ जाते हैं, एक साथ सारी चीजें खरीद करके लेके आ जाते हैं। लोगों की थिंकिंग बदली, देख कस्टमर बिहेवियर बदला। कैसे बदला? पहले लोग जाते थे एक ही जगह किराना से किराना लेके आ जाते थे, दूसरी दुकान से कुछ और लेके आते थे, तीसरी दुकान से कुछ और लेके आते थे। इमेजिन कर, ट्रेडिशनली हमारी मम्मी किराना कहीं और से आता था, प्लास्टिक की चीजें कहीं और से आती थी, इलेक्ट्रॉनिक्स कहीं और से आता था। आज लोग क्या करते हैं, एक टाइम निकालते, मॉल में जाते, इलेक्ट्रॉनिक भी वहीं मिलेगा, सुपरमार्केट भी वहीं मिलेगा, other plastic and other products भी वहीं मिल जाएंगे। यानी एक चीज जो लोगों ने बदल दी वो बदल दिया कस्टमर बिहेवियर। लोगों के पास टाइम कम और आउटपुट ज्यादा करना है, काम हो नहीं हो, काम हो नहीं हो, आउटपुट ज्यादा करना है। अब टेक्नोलॉजी ने क्या बदल दिया, टेक्नोलॉजी ने क्या बदल दिया, टेक्नोलॉजी ने यह बदल दिया कि आज लोग किराना दुकान पे जाना पसंद नहीं कर रहे, किराना घर तक पहुंचाओ, घर तक पहुंचाओ। बिग बास्केट का रेवेन्यू ऊपर, DMart all time share high. DMart ऐसी कंपनी जो लिस्टेड है, डीमार्ट ऐसी कंपनी जो लिस्टेड है, 2400 प्लस प्राइसिंग चल रहा है डीमार्ट का। आपको पता है, आपको पता है बिजनेस एनालिस्ट क्या कहते हैं, डीमार्ट जिस तरीके से आगे बढ़ रहा है ना, उस तरीके से ये शेयर प्राइस कभी भी 4000 दिखाएगा, ये शेयर प्राइस कभी भी 4000 दिखाएगा। अब ऐसा क्यों? चलिए कभी अगर टाइम मिले, लॉकडाउन ओपन हो तो जाइएगा और डीमार्ट के बाहर खड़े रहिएगा। डीमार्ट राधा कृष्ण दमानी जी का ग्रुप है, राधा कृष्ण दमानी जी का ग्रुप है, इसीलिए डीमार्ट दमानी ग्रुप का डीमार्ट है, राइट। क्या किया बिजनेस में अचानक से इतना ऊपर कैसे आ गए, कैसे इंडिया के one of the richest person बन गए, मैं आपको समझाता हूं। एक छोटा सा बिजनेस देखिएगा। उन्होंने एक चीज समझी, जरा ध्यान से सुनना। उन्होंने एक चीज समझी, क्या चीज समझी कि लोगों को इंडिया में चाहिए सस्ता माल, लोगों को इंडिया में क्या चाहिए, सस्ता माल चाहिए, राइट। इसके लिए वो लोग इंतजार कर सकते हैं, इसके लिए वो लोग इंतजार कर सकते हैं। कभी भी डीमार्ट के अंदर में अगर आप जाकर के देखोगे, आप में से कई लोग डीमार्ट में गए हो, राइट, एक चीज वहां पे आपने कांस्टेंट देखी होगी, अगर देखा हो तो सही में हाँ कहना कमेंट के अंदर में। भीड़ देखिए कभी भी वहां पे, आप कभी भी डीमार्ट में जाओ और कोई भी डीमार्ट में जाओ, आपको वो खाली नहीं मिलेगा, आपको वहां पे भरा हुआ ही मिलेगा, लोग भरे हुए मिलेंगे। क्यों? क्योंकि इन्होंने बल्क में उठाना शुरू किया। इन्होंने बोला भैया हम बल्क में उठाएंगे, बल्क में उठाएंगे, हमारे सारे स्टोर्स के ऊपर स्प्रेड कर देंगे, सारे स्टोर्स के ऊपर स्प्रेड कर देंगे और लोगों को सस्ता प्रोवाइड करेंगे। लोगों को सस्ता मिल रहा होगा तो लोग रुकने के लिए तैयार रहेंगे। इसीलिए डीमार्ट के अंदर में जो जेस्टेशन टाइम है आप देखना ये ज्यादा है, जेस्टेशन टाइम रखा जाता है। आप कभी भी अगर डीमार्ट को देखोगे तो डीमार्ट स्पेस वाइज कभी भी बड़ा रहेगा। बिग बाजार आपको छोटे स्पेस में भी दिख जाएगा, डीमार्ट आपको छोटे स्पेस में दिखेगा ही नहीं, क्योंकि डीमार्ट का लॉजिक ही बड़ा क्लियर है कि स्पेस बड़ा कर दो, स्पेस बड़ा कर दो, लोगों को घूमने के लिए टाइम दो, और लोग सस्ता रहेगा तो एक से ज्यादा चीजें उठा लेंगे। जो नहीं चाहिए रहेगा वो भी रिक्वायरमेंट में उठा करके लेके आएंगे, जो नहीं चाहिए रहेगा वो भी रिक्वायरमेंट में उठा करके लेके आएंगे। डीमार्ट कभी भी बड़े स्पेस में बनाया जाता है, ये कभी सोच के देखना। आपने बिग बाजार को छोटे स्पेस में देखा होगा, लेकिन डीमार्ट को छोटे स्पेस में बहुत कम देखा होगा, राइट? क्योंकि वो फैला देते हैं चीजों को ताकि आदमी घूमे, जब तक प्रोडक्ट लेकर के आए सामने वाले का बिलिंग बनता रहे। अब डीमार्ट ने क्या किया, भीड़, सेल्स, सेल्स से प्रॉफिट, प्रॉफिट से आगे बढ़े। टेक्नोलॉजीज चेंज हुई, टेक्नोलॉजीज चेंज हुई, डीमार्ट ऑनलाइन आ गया, डीमार्ट ऑनलाइन आ गया। मतलब जो ऑफलाइन बिजनेस कर रहा था ये तो कर ही रहा था, टेक्नोलॉजी लेकर के आ गया, ऑनलाइन बिजनेस के अंदर में आगे बढ़ गया। बिजनेस एनवायरनमेंट चेंज हो रहा है। अब यहां पे दो तरफा डीमार्ट ने स्ट्रैटेजीज लगाई, दो तरफा, लोकल सेल्स तो कलेक्ट किया ही किया, ऑनलाइन भी कलेक्ट कर लिया। बिग बास्केट क्या किया उसने, लोग किराना पे जाते थे, लिस्ट देते थे, वहां खड़े रहते थे। बिग बास्केट ने बोला तुम घर पे बैठो, मैं वहां तक पहुंचाऊंगा। डिलीवरीज बॉय को एंगेज किया, टेक्नोलॉजी लाया, डिलीवरी बॉयज को एंगेज किया। प्रोडक्ट तो आज भी वही बिक रहा है, पार्ले जी प्रोडक्ट तो आज भी बिक रहा है, हिंदुस्तान यूनिलीवर प्रोडक्ट तो आज भी बिक रहा है, PNG Procter Gambler, right? Product आज भी आईटीसी का बिक रहा है, प्रोडक्ट वही बिक रहा है, लेकिन टेक्नोलॉजी के थ्रू आपके घर तक के पहुंचाया, बिजनेस एनवायरनमेंट चेंज कर दिया। कभी जा करके बिग बास्केट का प्रॉफिट देखना, कभी जा करके बिग बास्केट का प्रॉफिट देखना, पूरे लोकल लेवल के धंधे खत्म कर दिए। वाई? बिकॉज लोकल लेवल के धंधे क्या कर रहे थे कि भैया हम घर तक के नहीं पहुंचाएंगे, हम आप तक के नहीं पहुंचा पाएंगे। इन्होंने क्या किया, ये कस्टमर तक के पास चले गए, कस्टमर अपने पास नहीं आ रहा। तो so what has change, technology has change. Technologies wise क्या क्या चेंज आ गया है, कई सारी वेबसाइट आ गई है, कई सारी वेबसाइट आ गई है। फॉर एग्जाम्पल बिग बास्केट, कई सारे ऐप आ गए हैं, फॉर एग्जाम्पल ग्रोफर्स, कई सारे आ गए हैं। रिसेंटली मैं आपको बताऊं टेक्नोलॉजी में क्या जबरदस्त काम किया है। फार्मर्स, लोकल फार्मर्स वहीं गुड्स बेचेंगे, रीसेंट मार्केट एरिया में जाकर के बेचेंगे। एक व्यक्ति है जिसने चालू किया एक app called as farm fresh. Farm fresh सुबह सात से ग्यारह बजे तक प्रोडक्ट डिलीवर करता है। मैं मेरे घर की बात करता हूं साहब, बाकी दूर नहीं जाता, मैं मेरे घर की बात करता हूं। मेरे घर से मार्केट शायद ही दस मिनट की दूरी होगी, शायद ही दस मिनट की दूरी होगी, राइट। क्या हो गया, मैं दस मिनट की दूरी पे नहीं जा सक रहा। मैं बोला यार वहां जाऊंगा आधी घंटा उससे बैठ भाव ताव कर, कोई डिस्काउंट नहीं मिलता, कुछ नहीं मिलता। फार्म फ्रेश सुबह सात बजे, आप रात में बुक कर दो, मेरे को ये चाहिए, सुबह सात से ग्यारह के बीच में आपके घर पे डिलीवरी ला करके देगा। जो आप परचेस कर रहे हो उसके अगेंस्ट में क्या करेगा, आपको क्रेडिट भी प्रोवाइड करेगा, क्रेडिट कॉइन्स प्रोवाइड करेगा जिसको आप बाद में रिडीम कर दोगे। फार्म फ्रेश। अब जितनी सब्जी, जितने एग्रीकल्चर रिलेटेड प्रोडक्ट चाहिए मेरे को, मैं बाहर नहीं जाएगा, फार्म फ्रेश से घर पे बैठे बैठे बुक करेगा। रात में एक बजे मुझे परचेस करने की इच्छा है, मैं रात में एक बजे परचेस करेगा, डिलीवरी टाइम उनका, मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं है, मेरा टाइम बच रहा है, मैं मेरे घर के घर में हूं, मैं मेरे दूसरे काम कर रहा हूं। So first thing which has changed the business is technology. लोगों ने अपनी वेबसाइट क्रिएट करना शुरू की, अपने ऐप बनाने शुरू किए, right. And believe me this is the era. आप अगर अपना वेबसाइट बना करके बेचते हो ना मेरे भाई, तो टेक्निकली तुम एक वर्चुअल दुकान और खोल दे रहे हो विदाउट एनी फिक्स्ड कॉस्ट। तुम एक वर्चुअल दुकान ओपन कर दे रहे हो विदाउट एनी फिक्स्ड कॉस्ट। आप मुझे सोच करके बताइए, राइट। एक सीधा सीधा टेक्नोलॉजी का एग्जांपल आपको we smart का खड़ा करके देता हूं। वी स्मार्ट, वी स्मार्ट दो हज़ार पांच में ओपन हो गया, दो हज़ार चौदह तक के सिर्फ लोकल मार्केट को टैप कर रहा था, सिर्फ लोकल मार्केट पुणे को टैप कर रहा था, बाकी काम नहीं। दो हज़ार चौदह में we smart में विशाल सर उतरते हैं कहां पे, ऑनलाइन बिजनेस के अंदर में, और ऑनलाइन बिजनेस को क्रीपन करना शुरू करते हैं। सोच लेकर के आते हैं कि यार बच्चा यहां तक नहीं पहुंच पा रहा because of the some reason, चलो हम बच्चे तक पहुंचते हैं। बच्चा यहां तक नहीं पहुंच पा रहा, चलो एक काम करते हैं हम बच्चे तक पहुंचते हैं। और पहली बार satellite classes, live classes, pen drive classes का शॉर्ट दिया जाता है, राइट। जहां पे मार्केट में you know उस टाइम पे ये एक सिचुएशन थी कि यार you know कोई भी पेन ड्राइव देख लेगा, कोई भी देख लेगा, कोई ले लेगा, कंपटीशन है, आदमी को सोचना पड़ता है कि कोई दूसरा देख करके सेम पढ़ा देगा, ये कर देगा, वो कर देगा, बहुत सारे सौत उठे। किसी ने अगर लीक कर दिए लेक्चर तो क्या, क्योंकि बॉस जिसके कारण अर्निंग चलती है वही प्रॉब्लम में आ जाएगा सर। लेकिन एक रिस्क लेकर के कुछ सिक्योरिटी के साथ ये चीज चालू की गई, रिस्क लेकर के सिक्योरिटी के साथ ये चीज चालू की गई। आज जब दो हज़ार चौदह से दो हज़ार इक्कीस देखा जाता है ना, V Smart all over India including Dubai and Nepal अपना प्रोडक्ट सेल कर रहा है। अब आप सोच के देखिए, लोकल कस्टमर तो जो था वो तो था ही, एड ऑन कहां मिला, एड ऑन कहां मिला, एड ऑन मिला टेक्नोलॉजी के थ्रू। अगर टेक्नोलॉजी पे शिफ्ट नहीं होते और पेंडेमिक होता, इमेजिन करके देखिएगा, कई टीचर्स के साथ ऐसा हुआ है, भगवान किसी के भी साथ ऐसा ना करे, पर आप सोच करके देखिएगा अगर टेक्नोलॉजी पे हम लोग शिफ्ट ना हुए होते तो आज जितने भी टीचर्स होते, अगर टेक्नोलॉजी ना होती तो जितने टीचर्स होते, एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स होते, उनके साथ आज क्या प्रॉब्लम होती, उनके घर परिवार के साथ क्या प्रॉब्लम होती। टेक्नोलॉजी पे शिफ्ट हुए और आप वी स्मार्ट को आज जानते हैं, हम आपको जानते हैं, हम अलग-अलग बाउंड्रीज पे बैठे हुए हैं, पर एक दूसरे के साथ क्या कर रहे हैं, बेनिफिट कर रहे हैं। एक दूसरे के साथ हम क्या कर रहे हैं सर, बेनिफिट कर रहे हैं। सो एक हुआ टेक्नोलॉजी, दूसरा स्लो डाउन हुआ। स्लो डाउन क्यों हुआ, आपको क्या लगता है स्लो डाउन क्यों हुआ? Not upgraded. कई लोग स्लो डाउन का शिकार इसलिए हो गए क्योंकि वो अपग्रेड ही नहीं हो पाए, समय पे वो अपग्रेड ही नहीं हो पाए। एक जो बिजनेस जो मेरा फेवरेट ब्रांड है पर मेरे को बहुत बुरा लगता है उस ब्रांड के लिए, वो है बाटा। बाटा आप सोच के देखिए, बचपन तक के जब भी हमें बचपन में कभी कोई शूज लेने थे या you know बचपन में हमें कोई प्रोडक्ट खरीदना होता था, हम क्या करते थे, भैया बाटा के शूज लेने हैं, दैट इज द ब्रांड. बचपन में आप सोच करके देखें, हमारा ब्रांड मतलब बाटा, हमारा ब्रांड मतलब बाटा, ये हमारा थॉट था, क्लियर थॉट था, राइट। लेकिन तू सोच के देख, समय के हिसाब से, फैशन के हिसाब से वो ब्रांड हमें जैसा चाहिए था आज नहीं हुआ। आज अगर आप सोच करके देखो तो एक जो हमारा फेवरेट ब्रांड हुआ करता था बाटा, वो नॉट अपग्रेडेड होने के कारण क्या हुआ, स्लो डाउन हो गया। आज अगर आप खरीदने जाते हैं, आप बाटा के शूज खरीदते हो, आप नहीं खरीदोगे। आप जानते हो कंपनी अच्छी है, आप जानते हो प्रोडक्ट अच्छा है, लेकिन वो समय के हिसाब से अपग्रेड नहीं हो पाया, आप उस प्रोडक्ट को लोगे ही नहीं, आप उस प्रोडक्ट को लोगे ही नहीं। ये फर्क हुआ। स्लो डाउन, दूसरा स्लो डाउन का रीजन हुआ economic factor. Economic factor, business में समय समय पे अलग अलग टाइम पे कैपिटल इन्फ्यूजन की जरूरत पड़ती है। कई लोग इस मिथ में होते हैं कि एक बार पैसा लगा दिया काम खत्म हो गया। नहीं, नए नए टाइम पे अलग अलग टाइम पे कैपिटल इन्फ्यूजन की जरूरत पड़ती है। मान लीजिए अगर कोई बहुत पुराना बिजनेस है तो इस बिजनेस को आपको इंटीरियर चेंज करके थोड़ा सा फ्रेश लुक देना जरूरी है, थोड़ा सा फ्रेश लुक देना जरूरी है। मैं आपको बताऊं, कपड़े की दुकान वाले ये सबसे ज्यादा करते हैं। कपड़े की दुकान वालों को अगर आप देखोगे ना, हर दो साल तीन साल के अंदर में वो या तो नाम चेंज करेंगे, ब्रांड चेंज करेंगे, अंदर का इंटीरियर चेंज करेंगे। क्यों चेंज करेंगे? बेचना कपड़ा ही है, पर वो क्या करेंगे, इसको चेंज करेंगे to give a fresh look, to give a fresh product. तो आप ऐसा नहीं कर सकते, क्योंकि देखिए आज अगर आपको बोला जाए कि किसी ओल्ड प्रीमाइसेस के अंदर में जाओ, आप बोलोगे नहीं यार मैं ओल्ड प्रीमाइसेस के अंदर में जाऊंगा, थोड़ा जा करके फ्रेश लुक आना चाहिए, न्यू लाइटिंग्स वहां पे आना चाहिए, नया फोकस होना चाहिए। आपको क्या लगता है, आपको मॉल में जाकर के वो चीज लेना पसंद आता है, लोकल दुकानों में लेके जाना पसंद नहीं आता? क्यों नहीं आता? कभी थॉट दिया इस बारे में? एक है ब्रांडिंग।
एक है ब्रांडिंग। लोकल दुकान वाले ब्रांडिंग करने में प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं। ब्रांडिंग के नाम पे बस एक दुकान का नाम रख लेंगे, मैक्स टू मैक्स उस पर एक साइन ग्लो बोर्ड लगा देंगे, काम खत्म। या बोर्ड के ऊपर दो लाइट फिक्स कर देंगे, काम खत्म। ब्रांडिंग नाम की चीज नहीं होती। तुम मॉल के अंदर में चले जाओ, प्रोडक्ट से ज्यादा तुमको ब्रांड दिखेगा। एक छोटा सा एग्जाम्पल देता हूं, नाइक का जूता, नाइकी का जूता, आदिदास का जूता एक सादा दुकान वाला भी सेल करेगा, लेकिन उसका ब्रांडिंग क्या होगा? वो मैक्स बस प्रोडक्ट डिस्प्ले कर देगा, प्रोडक्ट डिस्प्ले करने के साथ दुकान पे बाहर नाम लगा देगा, ग्लो बोर्ड साइन लगा देगा, दो तीन लाइट लगा देगा, गेम ओवर। लेकिन यही तुम नाइक के शोरूम के अंदर में जाओ, तुम्हारे को क्या दिखेगा? बड़े बड़े फोम शीट्स लगाए होंगे। फोम शीट्स आती है एकदम बारीक व्हाइट कलर की फोम शीट्स वहां पे बड़ी बड़ी लगाई हुई होगी, राइट। उसके ऊपर एक लाइट फेंका हुआ होगा, मल्टी कलर यूज किए हुए होंगे, राइट। एक पुतला खड़ा किया होगा, उसके ऊपर उसको कपड़े पहना करके लगाए होंगे, राइट। अलग अलग जगह पे स्ट्रैप्स लटके हुए होंगे, वहां पे दिखेगा तेरे को ब्रांडिंग दिखेगा, तेरे को वहां पे कुछ गोल्स दिखेंगे, तेरे को जगह जगह पे छोटे छोटे प्रोडक्ट नाइकी के लिखे हुए दिखेंगे और तेरे को एक अलग फील दिया जाएगा। प्रोडक्ट्स के ऊपर स्पेसिफिक लाइटिंग्स फेंकी जाएगी, एक एक प्रोडक्ट को उसको हाईलाइट करने के लिए स्पेसिफिक लाइटिंग्स फेंकी जाएगी, राइट। कलर कॉम्बिनेशंस को इतने शांति से सेलेक्ट किया जाएगा कि वो बहुत सूदिंग लगे, ऐसा नहीं कि कुछ भी अड़कीला भड़कीला कलर, एक बहुत सूदिंग कलर लगे। बेचना प्रोडक्ट ही है, पर शो करने का तरीका। लोगों ने एक बार पैसा लगा दिया, इकोनॉमिक फैक्टर के बाद वापस कभी उठाया ही नहीं, यहां प्रॉब्लम हो गई। Traditional mode sir, traditional mode not upgraded, at the same time traditional mode of business not changed. यहां पे example Nike showroom, traditional mode of business not change. कुछ बिजनेस ट्रेडिशनल मोड में थे और आज तक के ट्रेडिशनल मोड के अंदर में चल रहे थे, ये कभी चेंज ही नहीं हुए, ये कभी चेंज ही नहीं हुआ। और इसमें एक रीसेंट एग्जांपल मैं आपको देता हूं जहां पे कंपनी ने बहुत बड़ा बेनिफिट क्रिएट किया। फूल एक आईआईटी स्टार्टअप है सर, इतना जबरदस्त। आप आ, आप में से कितने लोग जानते हैं फूल नाम की क्या चीज होती है? कभी देखा है आपने? ट्रेडिशनली ना भारत कल्चर को बहुत फॉलो करता है। यहाँ पे धूप अगरबत्ती एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, आदमी के दिनचर्या का पार्ट एंड पार्सल है। बहुत छोटा सा मिनिमलिस्टिक, किसी ने सोचा भी नहीं होगा कि इतना बड़ा बिजनेस हो सकता है, राइट। आप में से कितने लोग जानते हैं कि ये धूप का क्या स्टोरी है? रीसेंट टाइम्स में धूप ने क्या स्टोरी क्रिएट की है? बहुत जबरदस्त स्टोरी क्रिएट की है और बहुत बड़ा स्टार्टअप बोल करके बाहर आया है। मेड इन इंडिया का one of the successful startup से ये। क्या किया है? एनीबडी? फूल? एनीबडी?
नहीं पता फूल क्या है? अरे भाई साहब, भाई साहब ये तो बहुत डेंजर चीज है। अगर आपको ये नहीं पता तो ये तो बहुत डेंजर चीज है भाई। सर फूल इज अ अगरबत्ती ब्रांड, नहीं पता होगा, आज जा करके देखना बड़ा मजा आएगा, आज जा करके देखना बड़ा मजा आएगा। सर एक जो सबसे ज्यादा ब्रांड चलता था हमारे यहां वो था साइकिल ब्रांड, जो अगरबत्ती धूप बत्तियों के अंदर में था। साइकिल ब्रांड सबसे ज्यादा चलता था। और उसके बाद फिर क्या होता था, जो लोकल, जो लोकल इंसेंस स्टिक्स थे, अगरबत्तियां इंसेंस स्टिक्स, वो चलते थे। मतलब कोई भी ब्रांड फिर चलता था, मोगरा, गुलाब, ये वो लोकल ब्रांड्स चलते थे। अब यहीं पे बिजनेस देखा एक बंदे ने, यहीं पे बिजनेस देखा एक बंदे ने, बंदे ने क्या किया, बिजनेस का मॉडल सुन, बिजनेस का मॉडल सुन, ट्रेडिशनल मोड ऑफ बिजनेस को कैसे बदल करके रख दिया। उसने देखा इंसेंस के साथ तीन प्रॉब्लम आ रही है, तीन प्रॉब्लम आ रही है। पहला, ये कैंसर से रिलेटेड धुआं जनरेट करता है क्योंकि उसके अंदर में बहुत ज्यादा टॉक्सिक्स मिलाए जाते हैं। दूसरा, उसने ये देखा कि मंदिरों के अंदर में जो फूल चढ़ाए जाते हैं, मंदिरों के अंदर में जो तुलसी चढ़ाई जाती है, ये पूरी की पूरी वेस्ट होती है। अब इसे कहते हैं वेस्ट टू वेल्थ मैनेजमेंट। ध्यान से सुनना, नितिन गडकरी जी ने रिसेंटली, नितिन गडकरी जी ने रिसेंटली इसे अपने इंटरव्यू में कहा है, वेस्ट टू वेल्थ मैनेजमेंट तक के ये कंपनी कैसे पहुंची। आज इस कंपनी का जाके एनालिसिस करना, आज जाना इस कंपनी के बारे में गूगल पे सर्च करना, वेस्ट टू वेल्थ मैनेजमेंट का सबसे बेस्ट एग्जांपल है ये कंपनी। कंपनी के ओनर ने देखा कि भैया कंपनी में लोग मंदिरों में जाते हैं, फूल चढ़ाते हैं, तुलसी चढ़ाते हैं, अदर चीजें चढ़ाते हैं और ये सारा का सारा वेस्ट होता है। अब इस आदमी ने क्या किया, इस आदमी ने वहां से पूरे फूल उठाए, जो लोकल, अ, कचरा कलेक्ट करने वाले थे इनको एंगेज किया, इनको बोला ये पूरे फूल उठा करके एक जगह लेकर के आओ, राइट। एक जगह खरीदी, पूरे फूल लेकर के आए, एक आदमी बैठाया और पूरे फूलों को सेग्रीगेट किया, गुलाब को अलग, चंपा को अलग, चमेली को अलग, मोगरे को अलग, तुलसी अलग, सारे सेग्रीगेशन किए। उसके बाद में इसे ड्राई किया, धूप में सुखाया और धूप में सुखाने के बाद इसका मैन्योर बना करके अगरबत्ती बनाई और नेचुरल अगरबत्ती के नाम से बेचना शुरू किया। आप रिसेंटली जाइए गूगल में, तुरंत मोबाइल ओपन कर लीजिए और चेक करिए, फूल सौ रुपए के ऊपर बिक रही है ये अगरबत्ती। इंडिया में अगरबत्ती सौ रुपए किलो में बिकने वाली चीज है। ये आदमी नेचुरल प्रोडक्ट बोल करके सौ रुपए के ऊपर में एक डब्बा बेच रहा है और profit huge. Waste to wealth management, waste to wealth management का सबसे बड़ा एग्जांपल है। टेड में भी जाके आ चुका है, टेड पता है ना, टेडेक्स में भी जाके आ चुका है बंदा, इंटरव्यू दे चुका है boss. Waste to wealth management का सबसे बड़ा गेम है। कई लोग ट्रेडिशनल मोड से आगे ही नहीं बढ़े, कभी ये सोचा ही नहीं। इंसेंस स्टिक बना रहे हैं, इंसेंस स्टिक उसी तरीके से बनाए जा रहे हैं। आदमी ने कंसेप्ट ही बदल दिया, पूरा नेचुरल मैन्योर, पूरा का पूरा रॉ मटेरियल फ्री, भाई साहब ध्यान से सुन, पूरा का पूरा रॉ मटेरियल फ्री, क्योंकि कंपनी you know मंदिरों का वेस्ट है, मंदिरों का वेस्ट है, उसको सिर्फ एक प्रोडक्शन लाइन बना करके क्या किया, आदमी एंगेज किए, यहां लेके आओ, सुखा मैन्योर बना, मैन्योर बना के अगरबत्ती बना करके बेच, कंप्लीटली नेचुरल, कंप्लीटली नेचुरल। क्या किया? यस, तो इंडिया के अंदर में अब सबसे बड़ा कंपटीशन, अब साइकिल ब्रांड, मंगलदीप ब्रांड और जो लोकल ब्रांड्स है इनको सबसे ज्यादा क्रिएट कर रहा है फूल। दूसरा प्रॉब्लम क्या था, जरा ध्यान से सुनना, यही ट्रेडिशनल मोड, जो अगरबत्तियां बनाते थे बस वो लोकल लेवल पे सेल कर देते थे, कभी ऑनलाइन सेल करने की बात ही नहीं की। फूल का सबसे बड़ा बिजनेस तब बढ़ा जब इन्होंने इसे ऑनलाइन सेल करना शुरू किया। फूल का सबसे बड़ा बिजनेस तब बढ़ा जब इन्होंने इसे ऑनलाइन सेल करना शुरू कर दिया और ऑनलाइन में लोगों ने ट्राई करना शुरू किया, क्योंकि लोगों को खुशबू पसंद है साहब, ध्यान से सुनिएगा। सो लोगों ने क्या कर दिया, सुनना पसंद कर दिया, प्रोडक्ट पसंद आया और बिजनेस का निकल पड़ी। आज सबसे बड़ा कॉम्पिटिटर है साइकिल ब्रांड, मंगलदीप ब्रांड के लिए सर, बात समझिएगा। नेक्स्ट है लॉ चेंज हुए, लॉ चेंज हुए सर, जीएसटी, income tax, कई नए लॉ आ गए जिसके कारण बिजनेस सिनेरियो क्या करना पड़ा, चेंज करना पड़ा, राइट। जिस तरीके से बिल इशू होते थे, कच्चे में बिल इशू होते थे, जीएसटी लॉ ने वो मैटर ही खत्म कर दिया। कई ऑर्गेनाइजेशन फेक बनाई जाती थी सिर्फ बिल इशू करने के लिए, जीएसटी ने वो लॉ ही चेंज कर दिया। आज आप जीएसटी का लॉ देखोगे, one of the no doubt, जब भी कोई नया लॉ बनता है इसमें टेक्निकल ग्लिच बहुत सारी आती है, लेकिन you know 2017 में जब इस लॉ को लाया गया था, अरुण जेटली सर ने बोला था कि जीएसटी लॉ इंडिया को 1 लाख करोड़ कमा करके देगा, जीएसटी लॉ इंडिया को 1 लाख करोड़ कमा के देगा। उस टाइम पे अरुण जेटली सर पे सब हंसे थे कि 1 लाख करोड़ का रेवेन्यू आप बोल रहे हो जीएसटी कमा के देगा, पॉसिबल ही नहीं है। 2021 1 लाख करोड़ के ऊपर का जीएसटी रेवेन्यू कलेक्शन है, इतना जबरदस्त बनाया गया है, राइट। सो लॉज बिजनेस को बहुत ज्यादा अफेक्ट कर गए। पहले जो बिजनेस कच्चे में हो जाते थे, अब वो कच्चे में पॉसिबल नहीं है जीएसटी लॉ के कारण। सीएसआर एक्टिविटीज ने बिजनेस को बहुत बदल दिया। सीएसआर कंपनीज एक्ट 2013 ने जब से सीएसआर मैंडेटरी किया, कंपनी ने खुद होकर के क्या करने शुरू किए, दूसरों के लिए खर्चे शुरू किए। जो रिसोर्सेज वो दूसरों से कलेक्ट करते थे वो रिसोर्सेज देने शुरू किए। इससे कई लोगों के लिए एम्प्लॉयमेंट जनरेशन हुआ, आसपास के एरिया डेवलप हुए। सो सीएसआर एक्टिविटी के अंदर में कंपनीज ने चेंजेस शुरू किए। अगर आप देखोगे रिसेंटली, कल की न्यूज में आपको बताता हूं, डाबर कंपनी है, डाबर ने अपने एम्प्लॉय की साल, अपने एम्प्लॉय जो लोग भी कोविड के थ्रू मरे होंगे उनको साल भर सैलरी देने का ऐलान किया है। आज जा करके चेक कर लेना, डाबर का शेयर प्राइस ऊपर ही होगा। आज जा करके चेक कर लेना, डाबर का शेयर प्राइस ऊपर ही होगा। आज खैर सैटरडे है तो वो होगा नहीं मार्केट, बट मंडे को चेक कर लेना, डाबर का शेयर प्राइस ऊपर होगा, क्योंकि कंपनी ने सीएसआर एक्टिविटी करी। प्रॉफिट्स Dabur declared pension to employ. Business करने के तरीके बदलने पड़ते हैं सर, तब जाकर के वर्कआउट होता है, राइट। कस्टमर बिहेवियर बदल गया, कस्टमर बिहेवियर बदल गया, customer behaviour recently online buying पे शिफ्ट हो चुका है। पहले एक दुकान में जाते थे कपड़ा लेने के लिए, आजियो, आजियो किसका ब्रांड है मुझे ये बताइए जल्दी से, एनीबॉडी? आजियो किसका ब्रांड है? Anyone please tell me, Ajio किसका ब्रांड है? आजियो आज कपड़ों में, कपड़ों में सबसे बड़ा ब्रांड है, मतलब अपार्ट फ्रॉम मिंत्रा अजियो एक सबसे बड़ा ब्रांड है जो सबसे सस्ते में कपड़े देता है। नहीं पता? यस, कुछ लोगों ने जबरदस्त जवाब दिया है। It is Anurag, Sai Kiran Reddy, Suhani Agarwal, इन्होंने जवाब दिया है सर रिलायंस का ब्रांड है। यहाँ पे बिदन कुमार निरंजन ने भी जवाब दिया है सर यस, किसका ब्रांड है? रिलायंस का ब्रांड है। Yes sir, it's a Reliance brand. अब आप सोच के देखिएगा, रिलायंस के दो ब्रांड थे, जरा ध्यान देना अगर आपको पता हो। रिलायंस ट्रेंड्स सक्सेसफुल नहीं हो पाया, आजियो जबरदस्त सक्सेसफुल हो गया। ऑनलाइन बिजनेस मतलब लोकल लेवल पे जब रिलायंस ट्रेंड ओपन किया, लोगों ने जाके खरीदी नहीं की, रिलायंस ट्रेंड उतना सक्सेसफुल नहीं हुआ, पर आजियो लेकर क्या है, ऑनलाइन बिजनेस ओपन कर दिया। सेम चीज अब आजियो के नाम से बिक रही है, रिलायंस ट्रेंड का टैग हट गया, नए पैकेट में बेचे तुमको चीज पुरानी फिर भी दिल हिंदुस्तानी, नया प्रोडक्ट आ गया, रिलायंस आजियो के तहत प्रोडक्ट बेचना शुरू कर दिया। भाई साहब प्रॉफिट्स ही प्रॉफिट्स। रिलायंस ट्रेंड वहीं रह गया, लोगों को ऑनलाइन बाइंग समझ में आ गई, लोगों को ऑनलाइन बाइंग समझ में आ गई। लोग अब दुकान वालों के पास नहीं जाते, भैया दिखाओ ना, और वो चार प्रोडक्ट दिखाएगा, और उसमें you know लड़की अगर जाए तो भैया और कलर दिखाओ ना, व्हाइट में, व्हाइट में कलर, सामने वाला दुकान भी सोचने लग जाता, व्हाइट में कलर, हाँ ना भैया ऑफ व्हाइट दिखाओ, क्रीम व्हाइट दिखाओ, ये व्हाइट दिखाओ। खैर लड़कों को इतने व्हाइट नहीं समझते, लड़कों को एक ही व्हाइट समझता, व्हाइट is white. लड़कों को इतने व्हाइट नहीं समझते, लड़कियों के तो व्हाइट में भी छह कलर रहते ना, आप समझ सकते हो इस बात को, लड़कियों के तो व्हाइट में भी छह कलर रहते ना। और वो दुकान वाला परेशान हो जाता था कौन सा व्हाइट, अब दिखाने वाला तो बेचारा वो भी बंदा ही रहता था, अब उसको समझता ही नहीं था कौन सा वाला व्हाइट दिखाना है। लड़कों के केस में व्हाइट एक ही था, व्हाइट मतलब व्हाइट, खत्म हो गया, हमारे को नहीं समझता। अब लड़कों के साथ प्रॉब्लम है, बेचारे सीधे होते हैं ना लड़के, लड़कों के साथ प्रॉब्लम होता है, सीधे होते हैं बेचारे लड़के।
सो यहाँ क्रिएट हो गया ऑनलाइन बाइंग। सो एक चीज जो रिसेंटली आ गई है वो है online buying and boundary less business. क्या बेटा? Boundary less business. अब बाउंड्री लेस बिजनेस मतलब पहले आप सिर्फ अपने अपने एरिया में प्रोडक्ट बेच सकते थे, भाई साहब नई चीज आ गई डंजो, आप कहीं और भी बेच सकते हो। यस, आप कहीं और भी बेच सकते हो अब उस चीज को, राइट। सो बाउंड्री लेस बिजनेस, हम अब बियॉन्ड द लोकल एरियाज भी जा सकते हैं। चलिए सर, सो स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट किसके लिए? खुद के लिए और क्लाइंट्स के लिए भी, क्योंकि हम अगर बिजनेस कर रहे हैं तो इतनी प्रॉब्लम्स ये हमारे लिए होंगी, और अगर क्लाइंट बिजनेस कर रहा है तो हमें क्लाइंट को आज एडवाइस भी करना पड़ता है कि boss you have to change your method of business, you have to change your method of business in order to grow, in order to grow. तो ऐसे केसेस में, ऐसे केसेस में ये चीज होती है। अब आगे बढ़ते हैं, अब जरा आगे बढ़ते हैं। सर हमें क्या पढ़ना है? सर हमें स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट पढ़ना है। बहुत अच्छी बात है सर, स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट पढ़ना है। तो आपसे अब मैं पूछना चाहूंगा third point, everybody write in the register, third point, strategic management, बराबर है। इसको तोड़ तोड़ के थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, इसे तोड़ तोड़ के आगे बढ़ते हैं और डीप में जाते हैं। सबसे पहले हम मैनेजमेंट पढ़ते हैं, सबसे पहले हम मैनेजमेंट पढ़ते हैं, बराबर। मैनेजमेंट में कुछ चीजों को तोड़ो, मैनेजमेंट टैक्टिक्स, स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट और तोड़ते हैं और थोड़ा सा डीप में जाते हैं। सबसे पहले मैनेजमेंट को समझते हैं, मैनेजमेंट टैक्टिक्स, इन तीन चीजों को अलग करो, ठीक है। अब मैंने आपको इतने बिजनेस बताए, इतने बिजनेस बताए, मैं आप सभी से पूछना चाहूंगा, ध्यान से सुनना, सभी से पूछना चाहूंगा, भाई साहब मुझे बताओ मैनेज कैसे करना है, मैनेज किस चीज को करना है? अगर हम कोई बिजनेस कर रहे हैं, अगर हम कोई प्रोफेशन कर रहे हैं, तो मैनेज किस चीज को करना है? क्योंकि हम अगर कह रहे हैं मैनेजमेंट करना है तो हमारे मन में एक सवाल जरूर उठना चाहिए, भैया मैनेज किस चीज को करना है, मैनेज किस चीज को करना है? कि हाँ इस चीज को मैनेज करना है, उस चीज को मैनेज करना है, मैनेज किस चीज को करना है? सर इतनी न्यूज कहां से कलेक्ट करी? भैया काम ही यही है।
बोलो भैया, एनीबॉडी, मैनेज किस चीज को करना है? रिसर्च एंड डेवलपमेंट को, कस्टमर को हैंडल करना है, गलत। Right person to be appointed at right place, अच्छा हाँ ये तो वो जवाब हो गए। सर एक्टिविटीज मैनेज करनी है, नहीं एक्टिविटीज नहीं। सबसे इंपॉर्टेंट वर्ड भूल रहे हो, अबे पूरा ग्यारहवीं बारहवीं यही पढ़ा तुमने जीवन में, फिर भी वर्ड भूल गए। सर एम्प्लॉय को मैनेज करना है, फंड्स को मैनेज करना है, पॉलिसीज को मैनेज करना है, रेवेन्यू को मैनेज करना है, मेन को मैनेज करना है, वर्कफोर्स को मैनेज करना है, मशीन को मैनेज करना है, सर गर्लफ्रेंड को मैनेज करना है। ये नालायक आया गर्लफ्रेंड को मैनेज करने वाला, तेरे तो यार नालायक फोन भी नहीं उठा रही होगी वो, इसलिए तेरे को उसको मैनेज करना जरूरत होगा। और अभी पूरा ग्यारहवीं बारहवीं तुमने एक वर्ड पढ़ा है, याद करो वो वर्ड को, याद करो, उसे मैनेज करना है, उसे पूरा ग्यारहवीं बारहवीं पढ़ा है तुमने। Sir raw material, the way to do business को मैनेज करना है। Sir cost factor, cost of production को मैनेज करना है। अबे वो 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 मैनेज करना है वो। कुछ लोग सही जवाब दे रहे हैं पर अभी तक सही नहीं पकड़ पा रहे हो तुम लोग। चलो यार कुछ भी जवाब दे रहे हो, हाँ वर्ड नहीं मिल पा रहा तुमको। सर मनी मैनेज करना है, अरे नालायक। सर टाइम मैनेज करना है, टाइम। सर मैं वर्ड बताता हूं, वर्ड याद आ जाएगा, और वर्ड याद आ जाए ना तो ऐसे कर, अरे यार ऐसे कर लेना, वर्ड याद आ जाए तो। You need to manage the resources of company. When I say company, जब स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट में हम कंपनी पढ़ते हैं तो company means any organisation. So don't think only just for company, any organisation. जब हम मैनेजमेंट में कंपनी पढ़ा जाता है तो वो एनी ऑर्गेनाइजेशन पढ़ा जाता है, राइट? याद करो ऐसे करके, ओ यस याद आया, रिसोर्सेस को मैनेज करना है। बेटा स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट में सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है पता है? वर्ड्स। वर्ड्स सबसे इंपॉर्टेंट है। Right word should be placed at the right time, right? Right word should be placed at the right time. अच्छा मुझे एक बात बताओ, अब मैं आपसे सवाल पूछता हूं और मुझे पूरी उम्मीद है कि आप इसका शायद जवाब दे पाए। What are the resources available to management? Resources कौन से हैं? याद कर, पांच एम पढ़ा था हम लोगों ने, पांच एम पढ़ा था। हाँ मैं याद दिलाऊंगा तेरे को, ऐसे ना ऐसे नहीं भूलने दूंगा तेरे को, याद दिलाऊंगा। पांच एम पढ़ा था मेरे भाई हम लोगों ने, याद कर, पांच एम, पांच एम। एनीबडी?
फाइव एम्स। पहला मेन। सबसे पहली चीज जिसको मैनेज करनी है मेन। आप में से कई लोग मुझे जवाब दे रहे थे फोर एम नहीं बेटा फाइव एम है। पहली चीज मेन को मैनेज करना जरूरी है। ये देखो यहां पे भी मेन लिखा है। सर क्या मेन में सिर्फ मेन आएगा, वुमन को मैनेज नहीं करना पड़ता? अरे मेरे भाई, जब हम मैनेजमेंट वर्ड पढ़ते हैं तो मैनेजमेंट इंक्लूड मेल फीमेल बाकी सब सब कवर होता है। अब वैसे भी सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कोई डिफरेंस नहीं है, तीन कैटेगरी है, मेल फीमेल बाकी सब, सब कवर है मेरे भाई, right. They also work and they work in a very fabulous manner, right. Transgender also work and they work in a very good manner. अब तक के इंडिया में वो ट्रेंड नहीं था जहां पे ट्रांसजेंडर को वर्क दिया जाए, पर जब से सुप्रीम कोर्ट ने हटाया है तब से मैं तो भाई सुप्रीम कोर्ट के इस डिसीजन को बहुत सही कहूंगा कि उन्हें भी एक आइडेंटिटी दी और उनके लिए भी एक मार्केट क्रिएट किया। सो सर पहली चीज है मेन। आज आप देखिए फैशन इंडस्ट्रीज में ट्रांसजेंडर को यूज किया जाता है बहुत अच्छे तरीके से। Yes, men needs to be manage. अब आप ये पूछेंगे why men needs to be managed, ये सवाल आपके मन में आना चाहिए और उसका जवाब हम यहां लिखेंगे। Why men needs to be managed? Because human behaviour is highly unpredictable. Why men needs to be managed? It is because human behavior is highly unpredictable. Men needs to be managed because human behavior is highly unpredictable. Highly unpredictable होता है, इसके लिए men needs to be managed. Sir, can you give me one example? आप खुद सोच के देखिए ना, आपका बिहेवियर आपके घर वालों के सामने कितना अलग है। आप खुद सोच करके देखना, पप्पा के सामने अपना बिहेवियर, मम्मी के सामने अपना बिहेवियर, मम्मी, भाई बहनों के सामने अपना behaviour. Human behaviour is highly unpredictable. कुछ दोस्त तो आपके ही होंगे, दूर क्यों जाना, कुछ दोस्त तो आपके ही होंगे, इनको देख करके कभी-कभी ऐसा लगता होगा ये सही में इंसान है, इंसानों में तो नहीं आ रही है, ये सच में इंसान है। Human behaviour is highly unpredictable. कब कौन क्या काम करे। सी, कोई भी बिजनेस चलता है ना, ह्यूमन से चलता है। मशीन नो डाउट अपना रोल प्ले करती है, लेकिन मशीन को चलाने के लिए एक ह्यूमन की जरूरत होती है मेरे भाई। और human behaviour is highly unpredictable, right. कभी उसका मन करता है कि मैं बाहर घूमने जाऊं, कभी उसका मन करता है मैं पढ़ाई, अरे बाकी सब छोड़ो, तुम ही सोचो ना कितने बार वो, वो कितने बार वो वाला धोखा तुमने खुद ने खा लिया ना कि सुबह पांच बजे उठेंगे, फिर छह बजे तक के रेडी हो जाएंगे, छह बजे पढ़ने बैठेंगे, फिर नौ बजे you know एक नाश्ते का ब्रेक लेंगे, फिर ग्यारह बजे से वापस पढ़ने बैठेंगे, दो बजे खाने के लिए उठेंगे। ये वाला स्कीम, ये वाला पच्चीस दिन में पैसा डबल वाला स्कीम तुमने भी चलाया ना कई बार, ईमानदारी से बोलना, तुमने भी चलाया ना पच्चीस दिन में पैसा डबल वाला स्कीम। कितने बार फॉलो किया? हार्डली एक दिन।
हार्डली एक दिन तुमने फॉलो किया। क्यों? Human behaviour is highly unpredictable. कभी कुछ और करने का मन करता है, कभी कुछ और मन करता है, कभी कुछ और मन करता है। यस और नो? ठीक यही प्रॉब्लम है। यहां पे जब हम मेन की बात कर रहे हैं तो यहां पे मेन का मतलब है customer. Customer behaviour is highly unpredictable. यहां पे जब हम ह्यूमन बिहेवियर की बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं कस्टमर की। हम बात किसकी कर रहे हैं? Customer. Customer behaviour is highly unpredictable. वो आया है आपके यहीं प्रोडक्ट लेने आया है, लेकिन उसको तुरंत चाहिए। पांच मिनट आपने किसी और को अटेंड किया, वो बोलता है ठीक है भैया मैं बाद में आता हूं, निकल जाता है। Human behaviour is highly unpredictable. आया है कुछ और लेने के लिए, आपने अगर उसको कुछ और ऑफर प्रोडक्ट पकड़ा दिया, आपने कुछ और ऑफर प्रोडक्ट पकड़ा दिया, वो तुरंत उसको लेने के लिए रेडी हो जाएगा। Human behaviour is highly unpredictable. That means client behaviour is highly unpredictable and that's why men needs to be managed. यहां पे जब हम मेन की बात कर रहे हैं, यहां पे जब हम मेन की बात कर रहे हैं तो हम तीन बात कर रहे हैं। You need to hold the management, the top management of the company, क्योंकि एक टॉप मैनेजमेंट से ही बेहतर कंपनी चलती है, एक टॉप मैनेजमेंट से ही बेहतर कंपनी चलती है। Here next you need to hold the men as customer. Customer को आपको पकड़ के रखना होगा। जहां आपसे कस्टमर सेटिस्फाइड नहीं है वो आपके साथ रहेगा नहीं। कस्टमर को आपको पकड़ के रखना होगा। यस। तीसरा यहां है एम्प्लॉय। भाई साहब अगर आप एम्प्लॉय को फॉलो नहीं करते, या आप एम्प्लॉय के लिए वर्क नहीं करते, या आप से एम्प्लॉय खुश नहीं है, खत्म काम। अगर आपने वो स्कैम 1992 वाला वेब सीरीज देखा होगा, क्या लगता है हर्षद मेहता ने क्या किया था? वो कंपनी के एम्प्लॉयज से जाकर के कनेक्ट होता था, क्योंकि अगर कंपनी का एम्प्लॉय खुश है तो जाहिर सी बात है कंपनी बढ़ेगी ही। कंपनी का एम्प्लॉय अगर सेटिस्फाइड है कंपनी बढ़ेगी, क्योंकि वो काम करेगा, प्रोडक्टिविटी लेकर के आएगा और कंपनी में प्रॉफिट जनरेट होगा। बात समझ आ रही है? So sir what needs to be manage? Men. Men का यहां पे मीनिंग क्या है? जब हम मेन की बात करते हैं ऑर्गेनाइजेशन के अंदर में, याद रख लेना इस बात को, जब हम मेन ऑर्गेनाइजेशन में बात करते हैं हम बात करते हैं कस्टमर की। Human behaviour is highly unpredictable. Imagine कीजिए एक लड़की खरीदी करने के लिए गई। अब मैं आपको मेरी बात बताता हूं सर, मैं गलती से, ठीक है, मेरी गलती है वो लाइफ में सबसे बड़ी गलती है, ठीक है, मैं पल्लवी के साथ कपड़ों की शॉपिंग में चले गया, कपड़ों की खरीदी के शॉपिंग के लिए चले गया, ठीक है। अब आपको तो पता है लड़के जब शॉपिंग पे जाते हैं तो उनका काम तो एक ही होता है, बैग पकड़ना या तो कार्ड देना, अपना तो काम इतना ही है ना मेरे भाई, ठीक है। मैं गया शॉपिंग करने के लिए, ठीक है, that was a brand vividly remember Colours, लड़कियों के लिए कलर्स करके एक ब्रांड है, लड़कियां जो देख रही होंगी वो पता होगा, उनको पता होगा, right. So it is a legging wear brand. भाई दुनिया भर के कलर, अपनी मैडम, अपनी मैडम भैया ग्रीन कलर दिखाओ। अब मैं, मैं बैठा, ठीक है, अपने कैरी, दो तीन कैरी बैग जब तक के तो अपन ने पकड़ ही लिए थे, राइट, स्वास्तिक अपने हाथ में। उसने बोला ब्लू कलर दिखाओ। भाई ने एक दो, वल्लभी एक ब्लू उठा के बोले ये कैसा लग रहा। अब तुमको तो पता है अपना ऑब्जेक्टिव। लड़की ने कभी भी पूछा लड़के को ये कैसा दिख रहा, उसके पास ऑब्जेक्टिव थोड़ी नहीं, क्योंकि उसने उठाया मतलब सोच के उठाया है, उसको अच्छा लग रहा है इसलिए उठाया, अच्छा दिख रहा। उसने दूसरा ब्लू उठाया, बिलीव भी मेरे को सच में नहीं समझ में आ रहा कि ये ब्लू में डिफरेंस क्या है। मैं लड़कियों से यहां पूछना चाहूंगा, सच में ब्लू का डिफरेंस होता है कुछ? मेरे को कुछ नहीं समझ में आ रहा वो ब्लू का डिफरेंस क्या है। तीसरा ब्लू उठाया, बोले ये कैसा लग रहा। अपने लिए तो वो काला अक्षर भैंस बराबर है ना मेरे भाई। ब्लू का मतलब लड़कों के लिए ब्लू होता है, लड़कों के लिए ब्लू का मतलब क्या होता है पता है? अगर अभी कमेंट करवा दूं ना, लड़के देखना दो ही चीज लिखेंगे, लाइट ब्लू या डार्क ब्लू। हमारे लिए ब्लू का मतलब और कुछ नहीं होता। लड़कों से पूछ लो, लड़कों में गलत बोल रहा हूं तो बात कर लो। लड़कों ब्लू कितने होते हैं? सिर्फ लड़के जवाब दे, लड़कियां जवाब नहीं देंगी इसमें। लड़कों सिर्फ इतना बताओ ब्लू कित-, ब्लू कितने कलर के होते हैं? आप कमेंट देखो, ये देखो सारी लड़कियां एकदम अगेंस्ट में आ गई, मैडम की तरफ पहुंच गई सारी लड़कियां। हाँ सर ब्लू कलर होता है, देखो ब्लू में कलर होते हैं। लड़के देखो, लड़कों को पता है हाँ सर बस दो कलर होते हैं, या तो वो डार्क ब्लू है या तो वो लाइट ब्लू है, लड़कों को नहीं समझता। अब मैं यही मौका लड़कियों को देता हूं, लड़कियां प्लीज मुझे रिक्वेस्ट है आप सभी से, आप मुझे बताएं ब्लू में शेड्स कितने होते हैं। सिर्फ लड़कियां बताएं ब्लू में शेड्स कितने होते हैं। देखो लड़के बेचारे बहुत सीधे, डार्क ब्लू लाइट ब्लू। हाँ लड़कियां प्लीज बताएं सर। ये देखो लड़कियां, विधि कह रही है सर स्काई ब्लू, अंशी कह रही है sir royal blue, navy blue, sky blue, ocean blue, भाई साहब burgundy, sky Persian direct neon, ये तो जीवन में मैं पहली बार सुन रहा sir. Violet blue, dull blue, अच्छा डल ब्लू, इस, अ, डल ब्लू और, अ, स्काई ब्लू एक नहीं होता क्या?
यहां पे से, यहां पे आठ डिफरेंट ब्लू निकल गए। आप बात समझ में आई? मैंने बोला भाई मेरे को कुछ समझ नहीं रहा, मैडम ने दो तीन निकाली। अच्छा इसके बाद लड़कियों का डायलॉग क्या आता है, तुमको तो कभी शॉपिंग पे लाना ही नहीं चाहिए। मैं भी यही कह रहा हूं माते, मेरे को कभी शॉपिंग पे मत लाया कर, तू लेके आई है मेरी माँ, तुमको कुछ समझता ही नहीं। अच्छा ओशन ब्लू भी आ गया भाई, एक्वा मरीन ब्लू भाई साहब लो दसवां, प्रेरणा ने कहा है सर दसवां, aqua marine blue, steel blue, steel blue, steel blue होता है, मिडनाइट ब्लू, अरे मां कसम, इंडिगो, ग्यारह हो गए भाई साहब अब तो, रिस्पेक्ट। उस दिन ना, अच्छा मैडम बोल भी रही है तुमको तो लाना ही नहीं चाहिए, तुम्हारी कोई चॉइस ही नहीं है। मैंने मन में सोचा अगर मेरी चॉइस नहीं होती तो मैडम आप कहां से आती, तुम्हारी चॉइस ही खराब है। मैंने बोला ठीक है, नहीं मैंने ज्यादा कुछ नहीं बोला, बस इतना ही बोला, मैंने बोला ठीक है। और उस दिन मुझे एक बात समझ आ गई, वो स्त्री है, वो कुछ भी कर सकती है। उस दिन मुझे एक बात समझ में आ गई, वो स्त्री है और वो कुछ भी कर सकती है। मैंने बोला बस, वो स्त्री है, वो कुछ भी कर सकती है, काम खत्म। अभी मैं पहली बार जीवन में देख रहा था ना ये स्टील वाला ब्लू, <coughs> स्टील वाला ब्लू क्या होता है मेरे भाई, मेरे को समझ में आ गया, वो स्त्री है, वो कुछ भी कर सकती है। नाउ द पॉइंट इज, उसका इतना हाईली, मतलब देखो मेरे को समझ में आया कि कंपनी ने इतने कलर क्यों निकाले होंगे, क्योंकि उसने अपने कस्टमर को पहचान लिया कि भैया कस्टमर वैरायटी मांगता है, इतने अलग-अलग कलर, उस कलर के साथ जितने कॉम्बिनेशन हो सकते हैं प्रोवाइड करके दे दो। तो बात समझ में आ गई मेरे, वो स्त्री है, वो कुछ भी कर सकती है। सो पहला है मेन, दूसरा किस चीज को मैनेज करना है, मेन, दूसरा है money. Money needs to be managed. Sir money needs to be manage का मतलब क्या होता है बेटा? Money needs to be manage मतलब own capital as well as डेप्ट कैपिटल। ध्यान से सुनना, when I talk about money it means own capital as well as डेप्ट कैपिटल। इसे बहुत अच्छे से मैनेज करने की जरूरत है, क्योंकि जो बिजनेस चलाया जाता है वो ओन प्लस डेप्ट का कॉम्बिनेशन होता है। टू एस टू वन आप सभी लोगों ने देखा होगा, टू एस टू वन आप सभी लोगों ने देखा होगा। तो सर ये own as well as डेप्ट कैपिटल नीड्स टू बी मैनेज। अगर ये प्रॉपरली मैनेज नहीं हुआ ना तो बिजनेस का हर चीज डिसरप्ट हो जाएगी। That's why money needs to be manage very properly. आप सर सोच के देखिएगा, एक इमेजिन करना, आप सोच के देखिएगा, Fund management करके एक एक्टिविटी होती है जो चार्टर्ड अकाउंटेंट्स करते हैं। फंड मैनेजमेंट करके एक एक्टिविटी होती है जो मेनली चार्टर्ड अकाउंटेंट्स करते हैं कंपनी में। इमेजिन करना एक दिन में रिलायंस में कितना कैश आता होगा, कितना कैश आता होगा, कैश कलेक्शन कितना होगा, ये पैसे को कैसे फंड मैनेज करना कि पूरे बिजनेस को सही टाइम पे पूरा पैसा मिल सके, right money and at right quantity her time पे अवेलेबल हो सके। बजटिंग बनाना, कॉस्टिंग में हम लोग एक चैप्टर पढ़ते हैं budgeting, that is nothing but money management, that is nothing but money management. Money needs to be manage. Financial management में कैश फ्लो, फंड फ्लो बनाया जाता है। क्यों बनाया जाता है? Money needs to be manage, क्योंकि अगर पैसे का चक्कर बिगड़ा तो सारी चीजें बिगड़ेगी बिगड़ेगी। So own capital as well as डेप्ट capital needs to be managed. Third, machine, that is switching technologies. मालिक, machine means switching technologies. Switching technologies का मतलब क्या होता है कि बॉस क्या कुछ मशीनरी हमें अपग्रेड करनी चाहिए, क्या कुछ नया लेकर के आना चाहिए, इस बारे में हमेशा एक थॉट चलना चाहिए। Machine needs to be manage properly, क्योंकि अगर आपका प्रोडक्शन रुक गया, क्योंकि अगर आपके मशीन रुक गई तो इससे आपका बिजनेस हैम्पर होता है। इससे क्या हैम्पर होता है? आपका बिजनेस हैम्पर होता है। एक छोटा सा रीसेंट एग्जांपल देखिएगा कि बिजनेस कितना हैम्पर होता है एक मशीन रुक गई तो, राइट। रिसेंटली आपको पता है, रिसेंटली आपको पता है एवरग्रीन का एक, अ, अ, शिप बीच में अटक गया, कॉरिडोर में अटक गया, जिसके कारण डेली 4 लाख करोड़ रुपए का नुकसान हुआ वर्ल्ड ट्रेड को। एवरग्रीन का एक शिप, आपको अगर नहीं होगा यूट्यूब पे जाना, एवरग्रीन शिप डालना और उसकी न्यूज देखना। एक पैसेज है, एक पैसेज है बहुत बड़ा, राइट। इस पैसेज के बीच में से एक कॉरिडोर क्रिएट किया गया है जिसके अंदर में शिप here and there जा सकता है। एवरग्रीन का शिप फंसने के कारण पूरा वर्ल्ड ट्रेड को डेली 4 लाख करोड़ रुपए का नुकसान हुआ और बाद में उसे बड़ी मुशक्कत करने के बाद निकाला गया। डिस्कवरी इसके ऊपर डॉक्यूमेंट्री बना रहा है, देखना। मशीन, मशीन अगर रुक गई, टेक्नोलॉजीज अपग्रेड नहीं हुई तो ये प्रॉब्लम क्रिएट करता है। Technologies need to be upgraded. अरे आप सोच करके देखो ना यार, अरे आप सोच करके देखो, हम अपना मोबाइल यूज करते हैं, हम अपना मोबाइल यूज करते हैं 10 से लेकर के 1 लाख रुपए तक का जो भी मोबाइल हम यूज करते हैं, ये मोबाइल भी हमसे हर 2 महीने में 3 महीने में बोलता है your mobile needs to be updated, your mobile needs to be updated. अरे यार 10,000 से 1 लाख रुपए की चीज बोल रही है, अपग्रेड होने की जरूरत है। आप तो ह्यूमन हो यार, क्या आपको अपग्रेड होने की जरूरत नहीं है? सोच करके देखना, बड़ी डीप बात है, बड़ी डीप बात है कि बॉस एक 10,000 से लेकर के 1 लाख तक का मोबाइल कहता है कि भैया you needs to be upgraded, your software needs to be updated. आप तो करोड़ों के व्यक्ति हो, करोड़ों का बिजनेस है, इसको अपग्रेडेशन की जरूरत नहीं है क्या? That's why machine needs to be managed, right? Fourth, फोर्थ, फोर्थ एम क्या था? Material. Sir, if right material is not available at the right time, if right material is not available at the right time, believe me, whether it will hamper the business? Yes, this will hamper the business. If right material is not available at the right time, the business will be hampered, right? The business will be hampered. और recent times में ये बहुत ज़्यादा हुआ है। आप सोच करके देखिए ना सर, आज सोच करके देखिए, मटेरियल के कारण सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने रिसेंटली, आपको पता होगा बीच में अदार पूनावाला ने ट्वीट भी किया था, जिसके कारण बाद में अमेरिका ने क्या किया, बैन हटाया, राइट। रॉ मटेरियल अवेलेबल नहीं था तो यहाँ पे वैक्सीनेशन नहीं बन पा रही थी। क्यों? क्योंकि अमेरिका ने क्या लगा रखा था, बैन लगा रखा था। इसके कारण इंडिया में वैक्सीनेशन नहीं बन पा रही थी, वैक्सीनेशन नहीं हो पा रही थी तो सेकेंड वेव इंडिया में बहुत ज्यादा बड़ा बन गया। अदार पूनावाला को ट्वीट करना पड़ा कि सर बैन हटाइए, रिस्ट्रिक्शन हटाइए, रॉ मटेरियल आने दीजिए ताकि क्या बन पाए, वैक्सीनेशंस बन पाए। यस, रॉ मटेरियल के कारण क्या बन पाए, वैक्सीनेशंस बन पाए। और ये वैक्सीनेशंस, ये वैक्सीनेशंस ही आज काम आ रही है। सो सर मटेरियल अवेलेबल नहीं हुआ तो प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगा। For example, raw material for vaccination, अगर ये ना अवेलेबल हुआ तो सोचिए कितना प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगा। And the fifth, methods, methods that is sales techniques. आप कितने मेथड्स से इसे बेच सकते हो, दैट इज इंपॉर्टेंट। इसका सबसे बेहतरीन एग्जाम्पल है लेज। लेज, जब तक कि आप मेरी बात सुनेंगे तब तक शायद पूरे वर्ल्ड वाइड लेज अपने पांच पैकेट चिप्स के बेच चुका होगा, एटलीस्ट पांच पैकेट अपने चिप्स के बेच चुका होगा जब तक आप इस बात को सुनेंगे। यस सर, बात समझिए, लेज चिप्स तो वो बनाते ही थे, सॉल्टी ऑलरेडी बनाते थे, राइट। एक बिजनेस आइडिया आया कि क्यों ना इसमें फ्लेवर्स ट्राई किए जाएं। एक बिजनेस आइडिया आया क्यों ना फ्लेवर्स ट्राई किया जाए। टैंगी टमाटो लाया, याद करो वो लाल कलर का पैकेट जो बचपन में हमारा फेवरेट हुआ करता था, याद है तुझे लाल कलर का पैकेट जो बचपन में हमारा फेवरेट हुआ करता था, लाल कलर का प्रोडक्ट टैंगी टमाटो इंट्रोड्यूस किया, that prove to be a immediate hit. इसके बाद इंडियन लोगों को ये सादा नमक और ये पसंद नहीं आता था तो ब्लू कलर का पैकेट बनाया इंडी मसाला। चेक कीजिएगा लेज का इंडी मसाला जो इंडिया में सबसे ज्यादा चलता है, क्योंकि क्या है इंडिया में रोज रात को ना चिप्स की जरूरत पड़ती है। आप बात समझो, रोज रात हम दो कंपनी को सपोर्ट करते हैं, एक विजय माल्या की यूनाइटेड बिवरेजेस और एक है लेज। इन दो कंपनी को हम रोज रात सपोर्ट करता है मैक्सिमम इंडिया।
तो बोले इंडिया को यार ये नमक, सादा नमक पसंद नहीं आ रहा, कुछ तो मसाले वाला दो। चिप्स के अंदर में मसाले भरे और इंडिया के लोगों को प्रेजेंट किया, आज सबसे ज्यादा चल रहा है, राइट। सेल्स टेक्निक बदली, सेल्स के मैकेनिज्म बदले। सेल्स टेक्निक में दो चीजें, अलग-अलग चीजें देना और एक ही चीज को अलग-अलग तरीके से देना, अलग-अलग वेज में बेचना। लोकल तरीके से बेचो, इसको वेबसाइट पे लिस्ट करके बेचो, ऐप में लिस्ट करके बेचो, you know अपने फ्रेंचाइजी क्रिएट करो, फ्रेंचाइजी के थ्रू बेचो, ये भी सेल्स टेक्निक का पार्ट है। और दूसरा, प्रोडक्ट को अलग-अलग तरीके से बेचो, ये भी सेल्स टेक्निक का पार्ट है, राइट। इसके बाद में अलग-अलग फ्लेवर निकाला। कुछ सालों पहले की बात है, लेज को कुछ और फ्लेवर चाहिए थे ताकि इनका बिजनेस परपेचुअल बन जाए और अलग-अलग लोग क्या चाहते हैं वैसे वैसी चीजें क्रिएट कर दें। क्या हुआ उसके बाद में? इसके बाद में यह हुआ कि लेज ने एक कंपटीशन रखा कि आप हमें अपनी रेसिपी बताइए, आप हमें अपनी रेसिपी बताइए लेज की, और हम अगर आपकी रेसिपी सिलेक्ट हुई लेज के लिए तो हम आपको ऑस्ट्रेलिया टूर पे भेजेंगे। कई लोगों ने इसमें अपने अलग-अलग फ्लेवर लिख करके दिए लेज को कि हमें ये फ्लेवर पसंद है, हमें वो फ्लेवर पसंद है। हर एक के फ्लेवर अलग-अलग है, हर एक को अलग पसंद आ सकता है, आप बात समझ सकते हैं। यस, हर एक के फ्लेवर अलग है, हर एक को अलग-अलग फ्लेवर पसंद आ सकता है। अब अपने अपने टेस्ट पे डिपेंड करता है किसको क्या फ्लेवर चाहिए। सो, कंपनीज को अलग-अलग रेसिपी भेजी गई, हजारों रेसिपी कंपनी को रिसीव हुई। आप समझ रहे हो, एक छोटा सा आइडिया कुछ लोगों को ऑस्ट्रेलिया भेज करके लाखों रेसिपी कलेक्ट कर ली, बिजनेस मॉडल को सस्टेन कर लिया। लाखों रेसिपी कलेक्ट कर ली, बिजनेस मॉडल को सस्टेन कर लिया कि लेज हर थोड़े दिन में क्या करेगा, उसके ऊपर रिसर्च करके एक नया प्रोडक्ट निकालेगा। नया प्रोडक्ट निकाला और बेचना शुरू किया। आज आप देखो लेज के अंदर ही कितने फ्लेवर है, लेज के अंदर ही कितने फ्लेवर है। क्यों लेज ही क्यों? दूसरा एग्जांपल, हम सबकी फेवरेट मैगी। कुछ दो लेक्चर बाद आपको नेस्ले का केस स्टडी बताऊंगा, कुछ दो लेक्चर बाद आपको नेस्ले का केस स्टडी बताऊंगा, तब आपको देखना, राइट सर। नेस्ले का केस स्टडी बताऊंगा। नेस्ले का सबसे प्रोमिनेंट ब्रांड है मैगी। क्यों भाई मैगी को, मेरे को एक बात बताओ, मैगी को किसी फ्लेवर की जरूरत है क्या? नहीं, मैगी अपने आप में एक फ्लेवर है मेरे भाई, मैगी अपने आप में एक फ्लेवर है। बट स्टिल, बट स्टिल मैगी में भी फ्लेवर आ गए। डू टेल मी, आपने कौन कौन से मैगी के फ्लेवर ट्राई किए? एक सादा मैगी, मसाला मैगी, आपने कौन कौन से? यहां पे कुछ इतने नालायक लोग हैं ना, मैंने क्या बोला और लोग क्या अज्यूम कर रहे हैं, इतने गंदे लोग हो ना तुम लोग, इतना गलत गलत अज्यूम करते हो, मैं बता नहीं सकता। अरे मैंने लेज की बात करी थी भाई। शिव शिव शिव, बहुत ही बेकार लोग हो, गंदे लोग हो तुम लोग।
सर मैगी के कौन कौन से फ्लेवर हमने ट्राई किए हैं? सर टोमेटो मैगी, अबे मैगी बनाने के नहीं, मैगी के फ्लेवर, टोमेटो मैगी, आटा Maggi, chicken Maggi, yes right, तो ये भी है। कैडबरी डेयरी मिल्क की बात कर ले, डेयरी मिल्क तो हमें वैसे भी बचपन से पसंद थी ना, क्या जरूरत थी सेल्स टेक्निक में बदल करने की। आज देखो कैडबरी डेयरी मिल्क कितने अलग-अलग चीजों के साथ आती है, कितने फ्लेवर के साथ आती है। आप देखिए, मैं कैडबरी डेयरी बबल्स लेकर के आ गए, राइट, उसके बाद में क्रैकल्स लेकर के आ गए, सादा आलमंड्स लेकर के आ गए, सादी मैगी ले, अ, सादा कैडबरी लेकर के आ गए। आप सोचो ना यार, चॉकलेट कैडबरी में ही कितने फ्लेवर की जरूरत थी। पॉइंट ये है कि मेथड्स बदलने पड़ते हैं, लोगों को इसकी आदत है। सो मैनेजमेंट को हम लोग डील कर रहे हैं। मैनेजमेंट में सबसे पहली चीज मैनेज। मैनेज किस चीज को करना है सर? रिसोर्सेस को करना है। पांच चीजें याद होनी चाहिए, ये आंसर याद होना चाहिए। What are the resources to management, what are the resources to management? पांच M, man, money, machine, material, method. कैसे याद रख सकते हो, कैसे याद रख सकते हो? अब इधर आओ, ध्यान से सुनना। कैसे याद रख सकते हो? अब इधर आओ, ध्यान से सुनना, राइट। मेन ने मनी से मशीन खरीदा, मेन ने मनी से मशीन खरीदा, मटेरियल बना के अपनी मेथड से सेल किया। कम ऑन, कम अगेन, क्या बोला मैंने? मेन ने मनी से मशीन खरीदा, मटेरियल बना के अपनी मेथड से सेल किया। मेन ने मनी से मशीन बना, मेन ने मनी से मशीन खरीदा, अपने मटेरियल बना के अपनी मेथड से सेल किया। These are the five resources to management. तो अगर सवाल पूछा जाता है what are the resources to management, these are resources to management. अभी हम सिर्फ बेसिक डिस्कस कर रहे हैं और इसको डीप में आगे लिखेंगे। Yes, men. Why men needs to be managed? Because human behavior is highly unpredictable, right? Here customer behavior is highly unpredictable. That's why you will require it. Tactics, the art of dealing with different person differently. What is tactics? The art of dealing different person differently. Management. So here T stands for tactics, the art of dealing with different person differently. हर व्यक्ति के साथ डील करने के अलग तरीके होते हैं। आप सोच करके देखिएगा, हर कस्टमर के साथ बिजनेसमैन सेम डील नहीं करता, हर कस्टमर के साथ सेम डील नहीं की जाती। The art of dealing people differently, हर व्यक्ति के साथ अलग डील की जाती है। कुछ होते हैं रेगुलर कस्टमर होते हैं, इनके साथ बिजनेस डिफरेंट होता है, इन्हें क्रेडिट दिया जाता है, ये बिजनेस में रुकते हैं, इनसे बात की जाती है। कुछ लोग आते हैं, आते हैं, खाते हैं, निकल जाते हैं, आते हैं, प्रोडक्ट लेते हैं, निकल जाते हैं। The art of dealing different people differently, right? This is tactics and management is has to be like that. क्या आपने मैनेजमेंट को इतना तोड़ करके कभी पढ़ा था? नहीं पढ़ा था तो भाई यही मौका है, 25 दिन के अंदर में स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट को तोड़ तोड़ के मजे के साथ, एग्जाम्पल्स के साथ पढ़ेंगे साहब। यस, सो मैनेजमेंट हमें क्या पढ़ना था? स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट पढ़ना था। इसमें हमने मैनेजमेंट पढ़ना शुरू किया, पहली चीज पढ़ी मैनेजमेंट टेक्निक्स। अच्छा, अब दूसरी चीज आप मुझे बताइए, क्या मैनेजमेंट कोई एक्ट है? कोई एक्ट है? Management act 2000 something, management act, no, there is no act. So management is not governed by act, it's a philosophy. Management is a philosophy. ध्यान से समझना, ये बड़ा होके एमसीक्यू बनेगा। It's a philosophy, management is a philosophy. ये कोई एक्ट नहीं है, management act this, management act that, अरे हट, मैनेजमेंट कोई एक्ट नहीं है। तो सबसे अच्छी चीज ही तो एसएम की ये है कि यहाँ पे कोई एक्ट ही नहीं है। यहाँ पे आपको अलग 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 प्रोडक्ट समझने और अलग अलग प्रोडक्ट में क्या नया आया आपको ये समझना है। मैनेजमेंट इज अ फिलोसॉफी, एक फिलोसॉफी है मैनेजमेंट, मतलब कोई एक्ट नहीं है। अगर हम कह रहे हैं ये फिलोसॉफी है, that means there is no clear cut definition. इसीलिए आप अलग अलग बुक में मैनेजमेंट की अलग अलग चीजें देखोगे, क्योंकि ये एक फिलोसॉफी है, ये कोई एक चीज नहीं है, ये एक फिलोसॉफी है और फिलोसॉफी हर एक की अलग हो सकती है। इसीलिए कभी भी मैनेजमेंट की कभी भी कोई एक क्लियर कट डेफिनेशन है ही नहीं। इसीलिए various authors has defined the management in a very different way, that's why there is no clear definition of management. Why? Because it's a philosophy. इसीलिए, अ, you know आप देखोगे कि भैया गुलिक ने अलग बोला है, आइगर एनसॉफ ने अलग बोला हुआ है, राइट? हर एक ने अलग अलग तरीके से मैनेजमेंट को डिफाइन किया है और ये सही भी है। क्यों सही है, इसका एक प्रैक्टिकल एग्जांपल देता हूं। सर आप मुझे बताइए, क्या इलेक्ट्रॉनिक बिजनेस अपना फेवरेट कैरेक्टर को पकड़ते हैं तारक लाल जेठ, sorry Jethalal Mehta, Jethalal Gada, if I am not wrong, हाँ तारक मेहता का उल्टा चश्मा, जेठालाल गड़ा, इलेक्ट्रॉनिक्स का बिजनेस, बराबर है।
और अपने भिड़े का पापड़ सेलिंग अचार का बिजनेस, क्या दोनों सेम तरीके, same technique, same man power, same money से यूज हो सकते हैं? क्या दोनों के लिए सेम है या दोनों के लिए अलग-अलग है? सोच करके देखना, सोच करके देखना। अब अगर हम तारक मेहता का उल्टा चश्मा हमारा फेवरेट सीरियल उठाएं, राइट, इसमें जेठालाल के डील करने का तरीका और you know, अ, भिड़े के डील करने का तरीका, दोनों के डील करने का अलग होगा। दूसरा, जितना मैनेजमेंट मैन पावर आपको इलेक्ट्रॉनिक्स बिजनेस में लग सकता है, मे और मे नॉट भी उतना बिजनेस में यहां पे ना लगे, मे और मे नॉट भी उतना यहां पे ना लगे। बात समझ रहे हो? दोनों के मैनेज, दोनों का मनी इन्वेस्टमेंट बिल्कुल अलग है। एक एक पे बात करते हैं। दोनों के मेन का रिक्वायरमेंट अलग है, दोनों के मनी का रिक्वायरमेंट अलग है। ये कैपिटल गुड्स है, इसको खरीदने के लिए ज्यादा कैपिटल इन्वेस्टमेंट लगेगा, इसमें इतना कैपिटल इन्वेस्टमेंट नहीं लगेगा। मशीन, दोनों के प्रोडक्ट को डील करने का तरीका अलग है, मटेरियल अलग है और मेथड्स तो ऑल टुगेदर अलग है, मेथड्स ऑल टुगेदर अलग है। सो फिलोसॉफी, इसका मैनेज करने का तरीका डिफरेंट हो सकता है, इसका मैनेज करने का तरीका डिफरेंट हो सकता है। So management is not governed by act, it's a philosophy. अब आप सभी से एक इंपॉर्टेंट सवाल पूछता हूं, सर मैनेजमेंट ये वर्ड आया कहां से? क्या आपको पता है? और अगर नहीं पता है तो सर जरूर पता कीजिएगा। Management is a Greek word nomos. Sir momos, nomos. Management is a Greek word nomos, which means to manage, which means to manage. Management is a Greek word nomos, which means to manage. हाँ, ये ग्रीक वर्ड है बेटा। ग्रीक के वर्ड को दो ही काम, ग्रीक के लोगों को दो ही काम थे, राइट? दूसरा था वर्ड बनाना। So management is a Greek word nomos. अगर आप देखोगे, for the just for the purpose of joke, अगर आप देखोगे तो सर, अ, जितने आपको मैक्सिमम वर्ड्स मिलते हैं strategic management, organisation and management में, maximum words are Greek words, right? और Greek is a word called as nomos. Nomos का मतलब क्या होता है? To manage. नोमोस का मतलब क्या होता है? To manage. अच्छा जी सर, सर, सर मैनेजमेंट की एक और फेमस पार्ट है, management is a art of getting things done from another person. Management को सर पहला वाला पता नहीं है, पहला वाला बताओ। पहला वाला मैं क्या बताऊं, ग्रीक के लोगों के दो काम थे, दूसरा था वर्ड बनाना, पहला तो खैर सभी जानते हैं। So management is a art of getting thing done from another. ये एक बहुत ही स्पेसिफिक डेफिनेशन है मैनेजमेंट की, जहां दूसरों से काम करवा के लेने को हम क्या कहते हैं, मैनेजमेंट करवाना। दूसरों से काम करने को करवा के लेने को हम क्या कहते हैं, मैनेज करना। जब बिजनेस बड़े लेवल पे पहुंचता है ना, जब बिजनेस बड़े लेवल पे पहुंचता है ना, तो हर काम आप नहीं कर सकते, right? So every Jethalal require Nattu Kaka and Bagha at some point of time because he cannot be present at that business at all the time, right? तो ऐसे केस में he require the people who manage the business on his behalf, whereas critical and crucial decision will be taken by management and subordinate decisions will be taken by person below the higher management. Yes. Next, fifth point. Fifth point, definition of management. ये है वो डेफिनेशन जिसको आपको कंफर्म पढ़ के जाना है। डेफिनेशन ऑफ मैनेजमेंट चेक करना, ये ईमानदारी से हमें पढ़ने की जरूरत है। Definition of management, management is a integrated set of functions and unified group effort in a meaningful manner to carry out interrelated functions of management effectively and efficiently.
Management is an integrated set of functions, unified group effort in a meaningful manner to carry out the interrelated functions of management effectively and efficiently. Effectively and efficiently. अच्छा जी सर, सो एक एक वर्ड को वापस तोड़ना पड़ेगा और चीजें समझनी पड़ेगी। मैनेजमेंट इज एन इंटीग्रेटेड, सबसे पहले इस वर्ड को समझते हैं। What do you mean by integrated? Integrated मतलब क्या है? इंटीग्रेटेड मतलब एक साथ लाया हुआ एग्रीगेट एक्टिविटी। किसी एक फंक्शन के काम करने से और किसी दूसरे फंक्शन के का, काम करने से काम नहीं चलेगा। इमेजिन कीजिएगा सर, आपकी बॉडी तो काम करी लेकिन आपका दिल काम नहीं करा तो काम नहीं हो पाएगा। बिकॉज बॉडी अगर वर्क करनी है तो सारे फंक्शंस को एक साथ काम करना होगा। ठीक उसी तरह बिजनेस के सारे विंग को एक साथ काम करना होगा जब जाके बिजनेस चलेगा। अगर एक भी विंग बंद है, लेट्स से प्रोडक्शन विंग बंद है, आपको क्या लगता है दूसरे विंग चालू हो पाएंगे? फाइनेंस विंग बंद है, आपको क्या लगता है दूसरी चीज ओपन हो पाएगी? नहीं। So it has to be integrated function. Integrated मतलब क्या? नोट समझिए, नोट नंबर ए, इंटीग्रेटेड मतलब क्या? A task to be done by all department. A task to be done by all department. It's an integrated effort. So management is an integrated set of functions भाई साहब, what are the functions of management? याद करो, anybody, anybody, what are the functions of management? Management के क्या फंक्शंस है मुझे बताइए। ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल था जो आपने ग्यारहवीं बारहवीं में पढ़ा है। What are the functions of management, और इंस्टीट्यूट ने पूछा है भाई साहब ये, what are the functions of management? Everybody, what are the functions of management? Anyone? हाँ, अलग अलग टूट के आ रहे हैं पर जवाब जरूर आ रहे हैं। मीनाक्षी कह रही है सब प्लानिंग, एक जवाब तो सही आया, प्लानिंग एक वर्ड है इसमें से। मेकिंग स्ट्रेटेजीज नहीं, हाँ साई ने बोला देखो, controlling, coordinating, decision making, directing, हाँ सुपरवाइजिंग, बराबर, चलते जाओ चलते जाओ, सही जा रहे हो। कंट्रोलिंग, बहुत बढ़िया। स्वीटी ने एकदम स्वीट सा जवाब दिया है। इसको शॉर्ट में अगर लिखना चाहूं तो पॉज्ड कॉर्ब, पॉज्ड कॉर्ब, पी प्लानिंग। मैनेजमेंट में हर चीज की प्लानिंग होनी चाहिए। If you plan to fail, you fail to plan. कुछ गलत बोला, पूरा गलत बोला, ध्यान से सुनिए। If you fail to plan, you plan to fail. If you fail to plan, you plan to fail. जो सबसे पहली चीज लगती है किसी भी फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट के अंदर में, वो लगता है बेटा व्हाट? प्लानिंग। प्लानिंग का मतलब होता है भैया हर चीज आपकी प्लान होनी चाहिए। एक बड़े व्यक्ति कहते हैं कि sir if you fail to plan you plan to fail. अगर आपने प्लान नहीं किया, फॉर एग्जांपल अगर आप सोच रहे हैं आप नवंबर देने वाले हैं, may देने वाले हैं, आप बोथ ग्रुप देने का सोच रहे हैं, तो आपकी प्लानिंग होनी चाहिए भैया अगले एक महीने के अंदर में या डेढ़ महीने के अंदर में, दो महीने के अंदर में मैं, मैं कंप्लीट कर लूंगा। मतलब अगर आज से भी हम लोग चालू करते हैं, जून जुलाई अगस्त तक के खत्म होता है, अगस्त सितंबर अक्टूबर तीन महीने सेल्फ स्टडी के लिए मिलते हैं। सोच के देखना, अगर आप नवंबर भी देने का सोच रहे हो तो आप आज से चालू करोगे, जून जुलाई मैक्स अगस्त के 15 तक के आपका पूरा ग्रुप 2 खत्म हो जाता। अगस्त, सितंबर, अक्टूबर पूरे 3 महीने मिलते नवंबर के प्रिपरेशन के लिए, पूरे 3 महीने मिलते नवंबर के प्रिपरेशन के लिए। आप may के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, आपको अकॉर्डिंगली जो इस may के लिए प्रिपेयर कर रहा है वो तो ऑब्वियस ही बात है, जो अगले may के लिए प्रिपेयर कर रहा है आपके पास भरपूर टाइम है, बोथ ग्रुप के लिए आप क्या कर सकते हो, प्रिपेयर कर सकते हो। 25 दिन के अंदर में एसएम खत्म होता, मोटे मोटे तौर पे 25 से 30 दिन के अंदर में आपका, अ, you know EIS भी खत्म हो जाएगा। एक महीने में एक टॉपिक यहीं खत्म हो जाता अगर ईमानदारी से दिन के पूरे प्रॉपर आवर्स को यूटिलाइज किया जाए तो। सो, पहली चीज है, if you fail to plan you plan to fail. Planning is one of the functions जो मैनेजमेंट को करना होता है, because management की डेफिनेशन कहती है management is an integrated function, सबको करना है। क्या फंक्शंस मैनेज करने हैं, व्हाट आर द फंक्शंस? पहला फंक्शन है प्लानिंग, दूसरा फंक्शन है ऑर्गेनाइजिंग। ऑर्गेनाइजिंग, चलिए sir organising, anybody what do you mean by organising? Anyone what do you mean by organising? Anyone what is organizing? Organizing का मतलब है डिपार्टमेंट्स बनाना। ऑर्गेनाइजिंग का मतलब है सर डिपार्टमेंट्स बनाना। सी, जब हम लोग ट्रेडिशनल मैनेजमेंट से मॉडर्न मैनेजमेंट पे शिफ्ट हुए, ये हमारे कल का डिस्कशन का पार्ट होगा, ट्रेडिशनल मैनेजमेंट मॉडर्न मैनेजमेंट क्या डिफरेंस है। जब हम लोग ट्रेडिशनल मैनेजमेंट से मॉडर्न मैनेजमेंट you know shift हुए, तब पहली बार ऑर्गेनाइजिंग की जरूरत पड़ी। ऑर्गेनाइजिंग का मतलब होता है मेकिंग डिफरेंट डिपार्टमेंट्स। आज जो आपको ऑर्गेनाइजेशन में दिखता है ना, एचआर डिपार्टमेंट अलग, फाइनेंस डिपार्टमेंट अलग, प्रोडक्शन अलग, फाइनेंस अलग, सेल्स अलग, IT अलग, टेक्निकल अलग, ये क्या है? ऑर्गेनाइजिंग। एक व्यक्ति के हाथ में सारा काम नहीं देना, हर एक व्यक्तियों के हाथ में अलग-अलग काम देना, सो that अगर कोई व्यक्ति किसी दिन अवेलेबल नहीं भी रहे तो आप क्या कर सके, दूसरी चीज कर सके। सी, ऑर्गेनाइजिंग का मतलब प्रॉपर इंप्लीमेंटेशन, प्रॉपर अरेंजमेंट नहीं होता। स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट में ऑर्गेनाइजेशन का मतलब होता है अलग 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 डिपार्टमेंट बनाना और हर डिपार्टमेंट को अपनी जिम्मेदारी सौंप देना, हर डिपार्टमेंट को अपनी जिम्मेदारी सौंप देना। Planning, organising, staffing, keeping the right person at right place. Staffing is the next most important concept. आपको आदमी का आइडेंटिफाई करना होगा कि वो किस चीज के अंदर में अच्छा है, उसकी एबिलिटी क्या है, उसकी कैपेबिलिटीज क्या क्या है, और उस हिसाब से आपको क्या करना होगा, उसे अपना स्टाफिंग करना होगा। इन शॉर्ट, ऑर्गेनाइजिंग में स्टाफिंग होती है। मेरी बात को जरा ध्यान से सुनना, ऑर्गेनाइजिंग में स्टाफिंग होती है। आपने डिपार्टमेंट बनाया, अब उस डिपार्टमेंट का हेड किसे बनाना, उस डिपार्टमेंट में कौन-कौन लोग होने चाहिए, एक डिपार्टमेंट में कितने लोग होने चाहिए, right person should be available at the right time, right person should be available at the right time. मान लो कस्टमर कॉल कर रहा है और वहां पे कंपनी में कॉल उठाने के लिए अगर कोई नहीं है तो you will end up losing the customer, you will end up losing the customer. What is this? Right person should be available at the right time, right person should be available at the right time. In short, this is delegation activity. Fourth, directing, giving goals and missions. आपने एक बार प्लानिंग करके डिपार्टमेंट बना दिए, डिपार्टमेंट में लोग डाल दिए, अब ये लोग वहां करेंगे क्या, इनको डायरेक्ट भी तो करना पड़ेगा कि इन्हें क्या काम करना है, कितने टाइम लिमिट में करना है, कितने गोल अचीव करने हैं, और टारगेट ओरिएंटेड एक्टिविटी लानी पड़ेगी। इन्हें एक गोल देना पड़ेगा, उन्हें एक एम, एक विजन देना पड़ेगा। To achieve vision and mission, to achieve vision and mission. Fifth function of management, P O S D C O R, coordinating, that is a link between different departments. Sir यहां बहुत सारे बिजनेस फेल होते हैं क्योंकि वो कोऑर्डिनेशन नहीं कर पाते। एक डिपार्टमेंट को पता ही नहीं दूसरे डिपार्टमेंट में क्या चालू है, दूसरे डिपार्टमेंट को दूसरे डिपार्टमेंट से कोऑर्डिनेशन ही नहीं। अब एक छोटा सा एग्जांपल देखिएगा साहब, मान लीजिए हमारे प्रोडक्शन डिपार्टमेंट ने हमारी बुक्स बना दी, ये बुक्स बना करके डिस्पैच डिपार्टमेंट को भेज दी, लेकिन हमारा ऑर्डर वाला डिपार्टमेंट और अगर हमारे डिस्पैच वाले डिपार्टमेंट के बीच में कोऑर्डिनेशन नहीं रहे तो कई बार पता है क्या होता है, कई बार ऐसा हुआ भी है और होता भी है, राइट। अगर हमारे डिस्पैच डिपार्टमेंट और हमारे ऑर्डर डिपार्टमेंट के बीच में अगर कोऑर्डिनेशन नहीं रहे ना, तो कई बार गलत बच्चे को गलत बुक जाती है, जिसको बुक जानी चाहिए उसको पहुंचती ही नहीं है, कई बार डबल बुक पहुंच जाती है। तो ऐसा होता है। Why this happen? Because there is no coordination between two department, and if there is no coordination between two department, this has to be a problem, this has to be a problem. So coordination. Sixth, budgeting. Budgeting, a financial model. Sir without budget काम करोगे तो हम ओवर बजट हो जाएंगे। अगर तुम विदाउट बजट काम करोगे तो तुम ओवर बजट हो जाओगे या तो अंडर बजट रह जाओगे। Budgeting is the most important thing every business do. सोचिए ना सर, देश को चलाने के लिए भी एक फरवरी को बजट लाना पड़ता है, तो सर कंपनी को चलाने के लिए तो कंफर्म बजट की जरूरत पड़ेगी कि हम किसी भी चीज में कितना एक्सपेंडिचर मैक्सिमम कर सकते हैं, राइट? हम कितना इन्वेस्टमेंट एक चीज के अंदर में डाल सकते हैं, इसको हम कहते हैं बजटिंग। इसको हम क्या कहते हैं सर? बजटिंग कहते हैं, right? So management is an integrated functions. Management इन सभी चीजों को इंटीग्रेट करने की बात है। Planning, organising, staffing, controlling, directing and budgeting, इन सभी को फंक्शंस को एक साथ लेके आना। एंड यूनिफाइड ग्रुप एफर्ट्स। कोई एक व्यक्ति ये काम करता है? Answer is no, it's a group effort. Business is always a group effort. Business is always a group effort. और इस ग्रुप को हम कहते हैं, इस ग्रुप को हम कहते हैं, थर्ड नोट पे आइए, group here means level of managements. Manage तो करना ही है, there are level of management. Anybody कितने लेवल ऑफ मैनेजमेंट्स होते हैं? एनीबडी कितने लेवल ऑफ मैनेजमेंट्स होते हैं? सोच करके बताओ कितने लेवल ऑफ मैनेजमेंट्स होते हैं? तीन। अंशिका और प्रेरणा कह रही है सर तीन, और बाकी सब जितने लोग कनेक्टेड है इनके हाथ में मेहंदी लगी है, क्यों कमेंट नहीं कर पा रहे हो? याद करो भाई, ये तो हमने इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ी हुई चीज है यार। कितने लेवल ऑफ मैनेजमेंट है? अगर आप कह रहे हैं तीन तो आपको शौक लगेगा चार। बिजनेस डायनामिक्स बदल गए हैं, बिजनेस डायनामिक्स बदल गए हैं, अब तीन नहीं चार लेवल ऑफ मैनेजमेंट है। यहां पे जगह छोड़ के रखिए, एक दो तीन चार, हर एक में दो दो लाइन का गैप रखिएगा। तीन नहीं चार लेवल ऑफ मैनेजमेंट है, लेकिन ये हम आज नहीं कल पढ़ने वाले हैं। आज सिर्फ हमें कुछ वर्ड्स को तोड़ना है।
Management is an integrated function. तीन नहीं है बेटा, चार है। जब तुम बचपन में थे ना तब पढ़ा करते थे तीन level of management, top level, middle level, lower level. यही जवाब है तुम्हारे पास, top level, middle level, lower level, यही जवाब है तुम्हारे पास। ये जवाब गलत है सर। नहीं सर, मैनेजमेंट में हमें यही पढ़ाया गया है, गलत है। अब आप सिर्फ मैनेजमेंट नहीं पढ़ रहे, अब आप स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट पढ़ रहे हैं। इसलिए मैंने कहा कि इसे खाली रखो। मुझे आपको कल इसको समझाना पड़ेगा कि सर हम ट्रेडिशनली जो पढ़ते थे तीन level of management, strategic management में वो चार हो जाते हैं और वो बदल जाते हैं, और वो बदल जाते हैं। यस, चार लेवल ऑफ मैनेजमेंट है। So management is an integrated set of functions and unified group effort in a meaningful manner to carry out the interrelated function. Interrelated, interrelated, एक दूसरे से कनेक्टेड है। अगर फाइनेंस वाले का परचेस वाले से डील ना हो, परचेस वाले का सेल्स वाले के साथ कोऑर्डिनेशन ना हो, प्रोडक्शन वाले के साथ कोऑर्डिनेशन ना हो, तो ये पूरी एक्टिविटी ठप पड़ जाएगी, पूरी एक्टिविटी ठप पड़ जाएगी। इसीलिए ये इंटर रिलेटेड फंक्शन है। कोई भी एक व्यक्ति काम नहीं कर सकता, सिर्फ सेल्स डिपार्टमेंट काम नहीं करेगा। Sales has to work with production, production has to work with purchase, purchase has to work with procurement, procurement has to work with budgeting department, budgeting has to work with accounting department. It's an interrelated function to carry out effectively and efficiently. मां कसम, एक और वर्ड, इफेक्टिवली एंड एफिशिएंटली। मैं आपको श्योर कह देता हूं कि आपने इतना डीप में थ्योरी नहीं पढ़ा होगा। यही मजा है सब्जेक्ट का कि आप डीप में पढ़ोगे और सिर्फ थ्योरी को लर्न नहीं करोगे, उसे अंडरस्टैंड करोगे, ये मेरा गारंटी है। इफेक्टिवली एंड एफिशिएंटली। आज आपको एक होमवर्क दे रहा हूं, इफेक्टिवली एंड एफिशिएंटली। आज आपको एक होमवर्क, क्या इफेक्टिवली और एफिशिएंटली दोनों सेम चीजें हैं या अलग-अलग चीजें हैं, ढूंढ के आइएगा। मैं कहता हूं इफेक्टिवली और एफिशिएंटली दोनों सेम ही वर्ड है, लेकिन आप आज एक होमवर्क करके आइएगा, आज एक होमवर्क ढूंढ के आइएगा, क्या इफेक्टिवली और एफिशिएंटली दोनों सेम चीज है? क्या इफेक्टिवली और एफिशिएंटली दोनों सेम चीज है? और अगर नहीं तो कल इसका जवाब ढूंढ के लाइएगा कि इफेक्टिवली और एफिशिएंटली क्या होता है। दो चीजें आज हम नहीं कर रहे, level of management, effectively, efficiently, ये आज हम नहीं कर रहे। चलिए एक क्विक रिकैप देखते हैं आज हमने क्या पढ़ा। आज हमने सबसे पहले पूरा चैप्टर का इंट्रोडक्शन लिया, हमने समझा स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट किसके लिए पढ़ना है, ये बात तो समझ में आ गई, या तो खुद का करने के लिए या क्लाइंट के लिए भी करना पड़ेगा। आखिर क्यों करना पड़ेगा? Why? Because there is a change in business environment. Changes किस एस्पेक्ट्स में आए हैं? टेक्नोलॉजी में हमने कई एग्जांपल्स लिए बीच बीच में। टेक्नोलॉजी वाइज बिजनेस में चेंज आ चुका है, टेक्नोलॉजी वाइज बिजनेस में चेंज आ चुका है, स्लो डाउन आ चुके हैं, ट्रेडिशनल मोड ऑफ बिजनेस है, इसे चेंज करना होगा। लॉ बदल रहे हैं, इसलिए हमें स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट का यूज करना होगा। कंपनीज को अब सीएसआर एक्टिविटी करनी होगी, तो इस तरह से कुछ मैनेजमेंट किया जाए कि सीएसआर भी हो जाए और कंपनी का प्रोडक्शन भी, यू नो कंपनी की इमेज भी चमक जाए। Customer, recent example Dabur, CSR भी हो गया, कंपनी की इमेज भी चमक गई। कस्टमर बिहेवियर बदल रहा है, that's why you need a strategic management. Boundaryless business हो रहा है, that's why you need a strategic management. यहां से हम दो वर्ड को तोड़ने के लिए गए, स्ट्रैटेजी और मैनेजमेंट। यहां से हम दो वर्ड को तोड़ने के लिए गए, स्ट्रैटेजी और मैनेजमेंट। मैनेजमेंट का मतलब क्या होता है? मैनेजमेंट टैक्टिक्स। कैसा बेटा? मैनेजमेंट टैक्टिक्स। मैनेज किस चीज को करना है? रिसोर्सेस को मैनेज करना है। तो आज हमने सबसे पहली चीज पढ़ी, what are the resources of management? Five M, man, money, machine, material, methods. Management को क्यों करना है? Because human behaviour, that is customer behaviour, is highly unpredictable. पहले कुछ और ब्रांड सिलेक्ट करते थे, वक्त के साथ बदल सकता है अगर आप अपग्रेड नहीं हुए तो। Tactics, the art of dealing different people differently. अलग अलग मार्केट सेगमेंट में, अलग अलग ज्योग्राफिकल एरिया में हम लोग क्या कर सकते हैं, डिफरेंटली डील कर सकते हैं, राइट। तो वही चीज यहां पे बताई गई है। फिर हमने समझा मैनेजमेंट कोई एक्ट नहीं है, it is governed by philosophy. So एक से ज्यादा मैनेजमेंट की डेफिनेशन हो सकती है, there is no clear cut definition of management. हमने देखा जेठालाल और बॉस आपके भिड़े के बिजनेस को एक तरीके से मैनेज नहीं किया जा सकता। Hence management philosophies and management thinking may be different. Management is a Greek word nomos which means to manage. It's an art of getting things done from another. Definition अगर देखा जाए तो it is an integrated a task to be done by all department. That's why we need the functions of management. Functions of management का मतलब क्या होता है मालिक? फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट का मतलब क्या होता है? POSDCoRB, planning, organising, staffing, directing, controlling, budgeting and that's. फिर आया तीसरा वर्ड ग्रुप्स। कितने ग्रुप्स होते हैं बिजनेस में? ग्रुप्स का मतलब होता है लेवल ऑफ बिजनेस। कौन कौन है जो इस लेवल पे, अलग अलग लेवल पे इसे मैनेज करेगा and effectively and efficiently. Effective और एफिशिएंट क्या सेम चीज होती है, अलग अलग चीजें होती है? हाल फिलहाल में बच्चों से रुका नहीं गया, बच्चों ने मुझे रिप्लाई कर दिया सर नहीं दोनों अलग अलग चीजें होती है, बट मैंने कहा कि रुक जाओ, इसे आज नहीं कल देखेंगे। यस, उम्मीद है सर मजा आया होगा। आज से हम लोग एक चीज चालू करने वाले हैं। मैं आज आपको एक होमवर्क दे रहा हूं, हर बच्चा, हर बच्चा आज इस चीज को करेगा, ठीक है। आप सभी के लिए एक होमवर्क है, आप सभी के लिए एक होमवर्क है। होमवर्क हमें यह है, हम आज आईटीसी को एनालाइज करेंगे। आज आप सभी का होमवर्क है, आज आपको आईटीसी को एनालाइज करना है। मैं कल आपसे कुछ सवाल पूछूंगा, राइट? मैं कल आपसे कुछ सवाल पूछूंगा एक, और हम इसके शेयर को भी एनालाइज करेंगे। सबसे पहले मुझे इसके मैनेजमेंट चाहिए, मुझे आईटीसी का मैनेजमेंट ढूंढ के लाएंगे आप। आपको ये होमवर्क करने में, एसएम में होमवर्क्स कुछ ऐसे ही रहेंगे, ध्यान से सुनना। आज आपको आईटीसी का मैनेजमेंट ढूंढ करके लेकर के आना है कि भैया कंपनी के करंट सीईओ, कंपनी के सीएफओ और कंपनी के मेजर पांच डायरेक्टर कौन है, ये ढूंढ करके लेके आना है। दूसरा, कंपनी का आपको शेयर प्राइस ढूंढना है।
कंपनी का शेयर प्राइस कितना है। इसमें तीन चीज ढूंढनी है, करंट प्राइस कितना है, करंट प्राइस कितना है, 52 वीक हाई कितना है, 52 वीक लो कितना है। ये तीन चीजें आपको ढूंढनी है। तीसरी चीज ढूंढनी है आपको इसमें ब्रांड्स, आईटीसी कितने ब्रांड्स में इन्वॉल्व है, बराबर है। चौथी चीज आपको फेयरली ढूंढ के आना है मार्केट शेयर। और आज से आप सिर्फ एक चीज करना, मेरे लिए एक रिक्वेस्ट है, रजिस्टर में सबसे एंड पे जाना और हर रोज मैं आपको एक कंपनी बताऊंगा जिसकी केस स्टडी भी हम लेंगे और उसका ये बिजनेस मॉडल लेंगे, और उसके बाद हम रोज लेक्चर के एंड में कल से डिसाइड करेंगे कि क्या इस शेयर में हमें इन्वेस्टमेंट करना है या नहीं। Over the period of time एक के जगह मैं एक दिन में आपको दो दो कंपनी एनालाइज करने के लिए दूंगा और फिर हम डिसाइड करेंगे कि हमें इसमें इन, you know, क्या ये शेयर का फ्यूचर है या नहीं है। मार्केट शेयर आप ढूंढ करके लेके आएंगे। इसके अलावा, इसके अलावा balance sheet value, P and L value और पीई रेशो, ये चीजें आप ढूंढ करके लेके आओगे। मैं सभी लोगों से रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि सर ये चीजें आपको मैंडेटरीली लेकर के आनी है। इतना होमवर्क आप कैसे करोगे? रजिस्टर के सीधे एंड पे चल जाओ, वहां पे लिख देना आईटीसी और इतनी चीज खुद लिखते जाना। मैं ये जानबूझ के तुमसे कुछ शेयर्स में इन्वेस्टमेंट करवाऊंगा उसके लिए है, ये चीजें करके आ जाना। आज का लेक्चर यहीं पे समाप्त करेंगे। कल एसएम के लिए फिर से मिलेंगे, यूट्यूब पे ही मिलेंगे और, और मजे के साथ मजे करेंगे। आज का पहला लेक्चर उम्मीद है आपको पसंद आया होगा, right. Thank you so much. आप इस लेक्चर्स को बुक कर सकते हैं vsmart academy dot com पे। CA inter में जाइए, CA inter में जाके D T N S M Vijay Sarda को आप सिलेक्ट कर सकते हैं, आप ले सकते हैं। ई I S S M का कॉम्बो है, as well as other product के साथ भी इसके कॉम्बो है। ये बैच जो अभी यूट्यूब के ऊपर चल रही है, ये 2 से 3 दिन यूट्यूब के ऊपर चलेगी और उसके बाद हम इसे ऑनलाइन सॉफ्टवेयर के ऊपर शिफ्ट कर देंगे। आप लोग live as well as Google Drive देख पाएंगे। जो भी बच्चा चाहता है इसका लाइव स्ट्रीम में तो आप कनेक्ट हो ही पाएंगे और इसका 100% मैं आपको गूगल बैकअप दे दूंगा। मतलब टेक्निकली एसएम को ही आप 2 बार पढ़ पाएंगे। 25 से 30 दिन के लेक्चर है, 2 घंटे के ही लेक्चर होंगे। 25 से 30 दिन 2 घंटा, मतलब 50 से 60 घंटे के अंदर आपका एसएम कंप्लीट हो जाएगा, अलॉन्ग विथ क्वेश्चन डिस्कशन, पूरे के पूरे क्वेश्चंस के साथ, राइट। अच्छा, सभी को बता दूं इसकी कंप्यूटर कैपेबिलिटीज, ये मोबाइल में चल सकते हैं लेक्चर्स, ये लेक्चर्स, अ, पीसी पे चल सकते हैं, that is laptops पे चल सकते हैं, डेस्कटॉप पे ये नहीं चल पाएंगे, मैक पे ये नहीं चल पाएंगे। बाकी आप टैबलेट, मोबाइल और लैपटॉप तीनों के अंदर में चला सकते हो। इसके पेन ड्राइव्स अवेलेबल हो जाएंगे 10 दिन के बाद। 10 दिन के बाद अगर कोई बच्चा चाहे तो इसके पेन ड्राइव्स भी ले सकता है, लेकिन जो पेन ड्राइव्स आएंगे इनिशियली वो पार्ट पार्ट्स में आएंगे, या हो सकता है पूरा एक ही पेन ड्राइव आपको 25 का इशू हो जाए, क्योंकि 25 ही लेक्चर है तो एक ही पेन ड्राइव भी आपको इशू हो सकता है। आप चाहें तो जा करके ले सकते हैं। साथ साथ में आपके जो नियर बाय सेंटर्स होंगे, नियर बाय सेंटर्स पे भी पता कर लीजिए, वहां से भी आपको बुक्स एंड अदर चीजें मिल सकती है, राइट। किसी और का कोई सवाल होगा?
सर सारे लेक्चर लाइव होंगे, एसएम के सारे लेक्चर लाइव होने वाले हैं, पर वो सॉफ्टवेयर पे होंगे। यहाँ पे 2 से 3 लाइव होंगे, बचे हुए पूरे सॉफ्टवेयर पे होंगे। 25 दिन की लाइव लेक्चर्स, सुबह 9:30 से 11:30, गेम ओवर 11:30 बजे चले जाना रवि सर, टावरी सर के पास ऑडिट करने के लिए। उनका भी लाइव सेशन चालू है, तो प्लीज उनका भी आप कीजिएगा। और ग्रुप 2 पूरा का पूरा as of now combo V smart के ऊपर अवेलेबल है। बहुत बेहतरीन टाइम है, इससे बेस्ट टाइम नहीं हो सकता कॉम्बो बाय करने के लिए। यस, उम्मीद है आपको लेक्चर पसंद आया होगा। Thank you so much, bye बोलो बच्चों।